हाँ जी, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आपका चाय और Code में। और हम चला रहे हैं हमारी सीरीज़ जिसका हमने नया नाम दिया है चाय और javascript. देखिए, इससे अच्छा नाम तो मुझे नहीं लगता कुछ हो सकता है। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आपको ये नया नाम चाय और javascript. इसी तरह से चाय और एचटीएमएल भी हो चुकी है हमारी और बहुत ही जल्दी और भी करेंगे। बट अभी के लिए इस वीडियो का हमारा मेन जो फोकस है वो है आपका फेवरेट प्रोजेक्ट्स। हाँ जी, मुझे पता है बहुत सारे लोग प्रोजेक्ट्स के लिए बहुत एक्साइटेड है, बट ऐसा नहीं है कि हम अभी ही बहुत हाई लेवल के हाई एंड के प्रोजेक्ट्स कर सकते हैं, क्योंकि अभी हमने सिर्फ बेसिक्स पढ़ा है। बेसिक्स हमारा खत्म हुआ है, इंटरमीडिएट डॉम हमने थोड़ा बहुत पढ़ लिया है। लेकिन जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, सिर्फ इतना सा पढ़ने के बाद आप पूरे प्रोजेक्ट्स नहीं कर पाएंगे। बट ऐसा नहीं है, इस इस वीडियो के अंदर आपको बहुत ही एक एक्साइटिंग चीज़ बताता हूँ, जैसे प्रोजेक्ट्स आपने कभी नहीं करे होंगे किसी कोर्स में, किसी पेड कोर्स में, किसी बूट कैम्प में। इस तरह का एक्सपीरियंस आपने कभी नहीं लिया होगा जितना कि इस चैनल पे मैं आपको फ्री में यहाँ पे एक्सपीरियंस करवाने वाला हूँ प्रोजेक्ट्स का। हाँ जी, थोड़ी एक्सपर्टीज़ है अब 10-12 साल की Code लिखने की, तो वो एक्सपीरियंस शेयर तो करना पड़ेगा, तो वही है। देखिए, हम यहाँ पे हल्ला कम मचाते हैं और काम की बात ज़्यादा करते हैं, तो इसलिए इतना ज़्यादा शोर नहीं मचाएंगे कि भाई हमने बहुत भयंकर कोई काम कर दिया है। बट हाँ, काम बहुत अच्छा किया है, जिससे आपके प्रोजेक्ट की जर्नी बहुत अच्छी हो जाएगी, आपकी प्रोजेक्ट की प्रैक्टिस और बढ़ जाएगी और आप कई बार प्रैक्टिस कर पाएंगे प्रोजेक्ट का बिना कोई चिंता के। बस अपना ब्राउज़र खोलिए और बहुत सारे प्रोजेक्ट आप कर पाएंगे। अब देखिए, ज़्यादा प्रोजेक्ट इसलिए हम नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमने अभी इवेंट्स के बारे में डिस्कस नहीं किया। इवेंट के बारे में एक या दो वीडियो तो लगेंगे, अच्छे लंबे वीडियो, जिसके अंदर हम इवेंट्स के बारे में समझेंगे कि javascript के अंदर इवेंट्स कैसे होते हैं, क्या काम करते हैं, कितने तरह के इवेंट्स होते हैं, कैसे उनको यूज़ कर सकते हैं, कैसे उनके बारे में और डेप्थ में जा सकते हैं। और बिना इवेंट्स के एक्चुअली में डॉम के ज़्यादा प्रोजेक्ट करना पॉसिबल नहीं है। इनफैक्ट कोई भी प्रोजेक्ट करना पॉसिबल नहीं है। तो इस प्रोजेक्ट के दौरान, इस लॉन्ग वीडियो के दौरान मैं आपको कुछ टिप्स और थोड़े बहुत हिंट्स तो मैं देता जाऊंगा कि किस तरह से इवेंट्स हो रहे हैं। बट ये मान के चलिएगा, कोई भी अगर कमेंट्स में पूछे कि ये नहीं बताया वो नहीं बताया, तो उनको प्लीज़ बोलिएगा कि अरे पेशेंस ही नहीं है, कैसे प्रोग्रामर बनेगा। अभी हम सिर्फ बेसिक्स पढ़ रहे हैं इवेंट्स का, इतना जितना हमें प्रोजेक्ट्स करने में ज़रूरी है। लेकिन उसके बाद हम इवेंट्स को अच्छे से डेप्थ में भी लेंगे, ठीक है। तो अब बात करते हैं हमारे प्रोजेक्ट्स की। कितने प्रोजेक्ट्स करने वाले हैं हम? चार प्रोजेक्ट्स करने वाले हैं इस एक ही वीडियो के अंदर। और बड़ी मुश्किल से मेरे को इस तरह के प्रोजेक्ट्स मैंने सेट करे हैं ताकि उनका ग्रेजुअली कॉम्प्लेक्स लेवल बढ़े, ताकि आपको कॉन्फिडेंस आए, क्योंकि इस सीरीज़ का एक ही सबसे बड़ा मोटिव है, कॉन्फिडेंस आए कि आप Code लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कितनी हमने यहाँ पे मेहनत करी है। हमने क्या, मैंने ही करी है, क्योंकि <laughs> इस चैनल पे तो कोई टीम है नहीं मेरे पास, आ, सारा जो करना होता है खुद ही करना होता है। तो मैं आपको बताता हूँ कि एक्चुअली में मैंने यहाँ पे किया क्या है। पहले मैं गया Code सैंडबॉक्स पे। अगर आपको Code सैंडबॉक्स नहीं पता है तो बड़ी अच्छी वेबसाइट है। यहाँ पे क्या होता है, आप javascript वगैरह के इस तरह के टेम्पलेट्स बना सकते हो ताकि लोग उसको ब्राउज़र के अंदर ही प्रैक्टिस कर लें, या फिर आप ब्राउज़र में ही पूरा Code लिख लो।
और जैसा कि हमने पूरी सीरीज़ के दौरान किया है, मैं पूरा का पूरा Code यहाँ पे गिटहब के अंदर ही लिख रहा था, ब्राउज़र के अंदर ही लिख रहा था। अभी मैंने क्या करा, Code सैंडबॉक्स यूज़ करा, जो कि मैं करता भी हूँ, काफ़ी मेरे और पुराने प्रोजेक्ट्स भी है जो मैं लोगों को देता हूँ प्रैक्टिस करने के लिए, आपको भी दूंगा, चिंता मत कीजिए। तो वहाँ पे मेरे को कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम्स आई, प्लेटफॉर्म अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन वहाँ पे कुछ छोटे मोटे मुझे इश्यूज आए जो मुझे लगा कि जब आप प्रैक्टिस करेंगे तो वहाँ पे आप इन प्रॉब्लम्स को फेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने उस प्रोजेक्ट को कंप्लीट नहीं करा, मैंने उस प्रोजेक्ट को फिर मैं लेके गया एक ऐसी दूसरी वेबसाइट पे जो कि है स्टैक ब्लिट्स। अब ये स्टैक ब्लिट्स वेबसाइट के अंदर क्या है, मैंने ये डॉम के प्रोजेक्ट बनाए और इस तरह से आपको ओपन करते ये दिखेगा। अब क्योंकि मैंने तो अकाउंट बनाया है और सारा का सारा Code यहाँ पे प्रोजेक्ट क्रिएट करा है, तो इसलिए मैं कुछ भी चेंज करूँगा तो चेंज सेव हो जाएंगे। मैं वो चेंजेस सेव नहीं करना चाहता। नहीं, मैं आपको Code फाइल दूंगा, ऐसी बात नहीं है, लेकिन मैं क्या चाहता हूँ, आप ऐसा एक्सपीरियंस लें जहाँ पे आप कुछ भी इंस्टॉलेशन, फाइल्स क्रिएट करना, उस पर चिंता ना करें, आप सीधा जाएं और javascript का Code लिखें और सिर्फ Code की प्रैक्टिस करें और प्रोजेक्ट को कंप्लीट करें। तो ये एक्सपीरियंस मैं चाहता था कि सभी लोगों को मिले। अब ये एक्सपीरियंस बनाने के लिए थोड़ा सा टाइम लगा, इसलिए थोड़ा सा आपको इंतज़ार करवाया। बट अब क्या है कि ये क्योंकि मैंने प्रोजेक्ट यहाँ पे बना लिया है, अब इस प्रोजेक्ट को मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ और ये शेयर मैं आपके साथ करूँगा। मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि डायरेक्ट बाय डिफ़ॉल्ट आपकी इंडेक्स फाइल हो और यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। ये मैं इसलिए शेयर कर रहा हूँ ताकि आपको बिहाइंड द सीन पता लगे कि यहाँ पे कितना काम किया गया था और कैसे आपको प्रोजेक्ट मिल रहा है। एक डायरेक्टली मैजिकल लिंक दे देता तो आप बोलते हैं हाँ सारा काम हो रहा है, लेकिन आपको बिहाइंड द सीन भी पता होना चाहिए कि किस तरह से लैब्स बनी, किस तरह से कौन कौन से मैंने सर्विसेज यूज़ करी, कैसे हेल्प हुआ, क्या सब हुआ। तो मैंने यूआरएल किया कॉपी, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, कुछ लोग क्या करते हैं कि एक न्यू इनकॉग्निटो टैब खोल के वहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वहाँ पे भी हो जाएगा एफ I R, लेकिन वहाँ पे क्या होता है, राइट हैंड साइड का जितना भी Code जो प्रीव्यू है वो आपको नहीं दिखेगा, ठीक है। तो इसलिए प्लीज़ इनकॉग्निटो मोड पे मत खोलिएगा, आप अपने रेगुलर ब्राउज़र में खोलिएगा, क्योंकि मेरे ब्राउज़र में ऑलरेडी लॉगिन है, मैं कुछ भी सेव करूंगा तो वो सेव हो जाएगा, फिर आप प्रैक्टिस कैसे करेंगे। तो इसलिए क्या है, मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ एक सफारी ब्राउज़र। आप कोई भी ब्राउज़र यूज़ करिए, क्रोम यूज़ करिए, कुछ भी यूज़ करिए, आपको फ़र्क नहीं होगा। मैं क्योंकि लॉग्ड इन हूँ इसलिए प्रॉब्लम है। अब आपके पास मेरी वाली Code फाइल्स तो होगी नहीं, तो आप लॉग्ड इन हो नहीं हो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो मैंने ये सेम यूआरएल यहाँ पे ओपन करा। अब इस यूआरएल का फ़ायदा क्या है कि सपोज़ करिए मैंने यहाँ पे लिखा, ये सब लिखा है, ठीक है। अब लिखा तो है मैंने, लेकिन मैं इसको सपोज करिए मुझे प्रोजेक्ट वन के अंदर जाना है, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा कि ठीक है प्रोजेक्ट वन है, ये कलर स्विचर मेरे को बनाना है और मैं होम पे वापस जा सकता हूँ। यूट्यूब चैनल का लिंक तो है ही ऑब्वियसली, लेकिन सपोज करिए किसी कारण से या फिर गलती से आपसे सारे लिंक्स डिलीट हो गए, तो ये लीजिए लिंक्स डिलीट हो गए। तो अब क्या होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर लिंक्स सारे डिलीट हो गए तो आप एक रिफ्रेश करिए इस पेज के ऊपर कि हाँ लीव कर दीजिए इस पेज को, रिफ्रेश करिए और आप सभी के पास वो एग्जैक्ट का एग्जैक्ट Code आ जाएगा, जिसको हम स्टार्टर Code बोलते हैं, ताकि आप लोग बिना किसी चिंता के यहाँ पे फोकस कर सकें।
लेकिन आप चाहते हैं कि नहीं, मैं तो जो भी चेंजेस कर रहा हूँ, जैसे कि जो भी javascript लिख रहा हूँ उसको मैं सेव करना चाहता हूँ, तो ये जो फॉर्क वाला बटन है इस पर आप क्लिक कर दीजिए। इससे क्या होगा, ये पूरा प्रोजेक्ट आपके स्टैक ब्लिट्स में आ जाएगा। हाँ, स्टैक ब्लिट्स का अकाउंट तो बनाना पड़ेगा। अब मेरी कोई स्पॉन्सरशिप तो है नहीं स्टैक ब्लिट्स से या फिर कोड सैंडबॉक्स से। इनफैक्ट मैंने परचेज कर रखा है कोड सैंडबॉक्स तो खुद के पैसों से, कोई स्पॉन्सरशिप नहीं ली है। तो आप चाहें तो यहाँ पे क्लिक कर दीजिए फोर्क को और ये बोलेगा कि प्रोजेक्ट फॉर्क हो गया है। अब आप जो भी चेंजेस करेंगे वो आपके सेव हो जाएंगे, लेकिन आपको साइन इन करना पड़ेगा, बिना साइन इन के वो सेव नहीं होगा। ठीक है, तो अब दूसरी बात है कि ये लिंक आपको मिलेगा कहाँ से? ये लिंक आपको मिलेगा अपने कोड फाइल से। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, सिंपली हम एक मार्कडाउन फाइल बना देते हैं और उस मार्कडाउन फाइल के थ्रू मैं आपको सारे दे देता हूँ यहाँ पे लिंक्स। तो एक नया फोल्डर बनाते हैं और उसको नाम दे देते हैं हम यहाँ पे ज़ीरो सेवन और प्रोजेक्ट्स। ये लीजिए, अब इसके अंदर ज़ीरो सेवन प्रोजेक्ट्स के अंदर हम एक नई फाइल बना देते हैं जिसका नाम दे देते हैं projects set one dot M D. M D markdown file होती है। ज़्यादा तो अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे <clears throat> मार्कडाउन फाइल के बारे में। हाँ जी, तो ज़्यादा तो हम डिस्कस नहीं करेंगे हमारी मार्कडाउन फाइल के बारे में कि क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है। बट आपको एक ऊपर छोटा सा बटन दिखेगा, ये, ये वाला जो बटन है, ये प्रीव्यू ओपन करता है आपके मार्कडाउन के लिए। वैसे मैंने इंग्लिश चैनल पे एक अच्छा डिटेल वीडियो बना रखा है मार्कडाउन का, अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे कमेंट सेक्शन में, इनफ, बहुत सारे रिक्वेस्ट आने चाहिए, तब मैं यहाँ पे भी एक hindi में मार्कडाउन का एक वीडियो डाल दूंगा। तो ये मार्कडाउन का हमने प्रीव्यू ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सिर्फ एक हैश लगा के लिख सकते हैं कि projects related to mark DOM. ठीक है, अब यहाँ पे प्रोजेक्ट लिंक लिखना है मुझे, तो मैं यहाँ पे प्रोजेक्ट लिंक भी लिख देता हूँ, प्रोजेक्ट लिंक। और प्रोजेक्ट लिंक कैसा रखें यहाँ पे हम, आ, ये लीजिए, ये हमारा प्रोजेक्ट का लिंक हो गया और इसका नाम दे देते हैं क्लिक here. तो क्या जो भी प्रीव्यू वगैरह देखेगा उसको बस यहाँ पे क्लिक करना है और जिसको नहीं करना है वो यहाँ पे कोड फाइल से इसको as it is copy paste कर लेना। बस आपके पास प्रोजेक्ट फाइल आ गई। अब सिर्फ इतना ही नहीं, हम यहाँ पे क्या करेंगे, थोड़ा सा और आपको प्रोजेक्ट्स के कोड भी मैं दूंगा ताकि आप फाइनल जो सोल्यूशन कोड है वो भी आप देख पाएँ। तो यहाँ पे मैं एक लिख देता हूँ सोल्यूशन कोड और यहाँ पे आते हैं सोल्यूशन कोड। तो ये लीजिए आपके पास सोल्यूशन कोड है और यहाँ पे लिख देते हैं हम प्रोजेक्ट वन। ये लीजिए प्रोजेक्ट वन हो गया है। अब यहाँ पे मुझे लिखना है javascript का कोड, तो मैं तीन बैकटिक लगाऊंगा और उसके बाद लिखूंगा javascript, javascript और ये तीन बैकटिक एंड करने के लिए। अब यहाँ पे मैं जो भी कोड लिखूंगा, जैसे सपोज करिए यहाँ पे लिखता हूँ कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पे हमने लिख दिया हितेश, ये लीजिए। तो आपको वो कोड इस तरह से दिख जाएगा यहाँ पे, अगर आप मार्कडाउन प्रीव्यू देख लेंगे तो, और इसको हम यहाँ से कॉपी और पेस्ट कर पाएंगे। तो प्रोजेक्ट वन का जो भी हम सोल्यूशन करेंगे वो हमें बड़ा ही ईजिली इस तरह से यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई है। इसको मैं पुश भी कर दूंगा ताकि आप सबको मिले। तो इसी तरह से हम सेम रिपीट करते जाएंगे, प्रोजेक्ट वन का सोल्यूशन कोड, प्रोजेक्ट टू का सोल्यूशन कोड, इस तरह से। लेकिन सबसे अच्छी बात क्या है कि हमें जाना है अभी सफारी के ऊपर। ये लीजिए हमारी सफारी, और हमें यहाँ पे सिर्फ फोकस करना है इन प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने का। वीडियो थोड़ा सा बड़ा रहेगा ऑब्वियसली, क्योंकि चार प्रोजेक्ट एक साथ कर रहे हैं जिसमें फाइनल वाले के अंदर काफ़ी काम करना है, तो थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखेगा। और क्योंकि आपने इतनी सीरीज़ के अंदर मुझे रिक्वेस्ट करी कि लॉन्ग वीडियोस बनाइए, तो पेशेंस तो आई थिंक आप में आ गया है। मज़ा बहुत आएगा आपको इसमें, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। ठीक है, तो चलिए ये सब हम कर देते हैं क्लोज। आप चाहें तो इसमें जेन मोड में भी जा सकते हैं। देखिए जेन मोड में जाते हैं आपको सिर्फ कोड दिखेगा, ये दिखेगा, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है ये। अभी मैं इसको एग्जिट कर देता हूँ क्योंकि मेरे को खुद को भी तो इंजेक्ट करना होता है वीडियो में, तो छोट, छोटा सा नीचे मैं ठीक लगता हूँ वहाँ पे। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले जाते हैं हम हमारे ये कलर चेंजर के अंदर, इस प्रोजेक्ट के बारे में करते हैं डिस्कस। तो देखिए कलर चेंजर बहुत ही थीम स्विचर, कलर स्विचर कई नाम से ये प्रोजेक्ट होता है, बहुत जगह बनाया जाता है, ऑलमोस्ट हर कोर्स में करवाया जाता है, तो हम भी करेंगे, ऑब्वियसली बात है। तो गोल सिर्फ इतना सा होता है कि आप इस पर क्लिक करिए, इस पर क्लिक करिए, इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करिए, तो आपके जो बैकग्राउंड का पूरा कलर है वो चेंज हो जाना चाहिए। बस इतना सा ही काम है। अब देखिए कलर चेंज कराना तो हमें आता है, क्योंकि डॉम के अंदर हम बॉडी के अंदर स्टाइल डाल देंगे और कलर डाल देंगे, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन यहाँ पे इसको कैसे सॉल्व किया जाए वो है सबसे बड़ा चैलेंज, क्योंकि प्रोजेक्ट के अंदर ऐसा नहीं होता जो सीखा है वही आएगा। याद रखिए आपकी ट्वेल्थ की पढ़ाई नहीं है कि जो सीखा है बस वही आएगा, यहाँ पे थोड़ा सा और डिटेल में भी आता है, प्रोजेक्ट में हम थोड़ा सा और एक्स्ट्रा भी जाते हैं। तो देखिए ये हमारे बटन्स हैं, ठीक है जी। अब इस पे क्या होता है, एक इवेंट लगता है। इवेंट पे हमने ज़्यादा बात नहीं करी अभी और करेंगे भी नहीं, हम थोड़ा एक्स्ट्रा वीडियो में बात करेंगे, अलग वीडियो में। अभी हम इस प्रोजेक्ट को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं ताकि आपको भी समझ में आए। तो प्रोजेक्ट क्या है, पहले एच टी एम एल का खोल लीजिए। तो देखिए ये एच टी एम एल है हमारे पास, थोड़ा सा जूम कर लें इसको, आ, या फिर मैं इसको सेटिंग्स ओपन करता हूँ यहाँ पे। ये तो मेरी सेटिंग्स ओपन हो गई है। प्रोजेक्ट की सेटिंग यहाँ पे और वर्क स्पेस सेटिंग, यहाँ पे मैं एक बार सर्च कर लेता हूँ फॉन्ट के लिए। फॉन्ट साइज़, हाँ जी ये रहा फॉन्ट साइज़। तो मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको दिखे अच्छे से। ट्वेंटी कर देते हैं इसको। हाँ जी अभी आपको फॉन्ट अच्छे से दिख जाएगा। इसको सेव कर देते हैं सेटिंग्स को। आ, क्योंकि मैं सफारी के अंदर हूँ तो जो भी चेंजेस कर रहा हूँ वो आपको नहीं दिखेंगे, बट मैं इसके अंदर भी चेंजेस कर दूंगा ताकि आपको फॉन्ट अच्छे से दिख जाए। ठीक है, तो अभी आते हैं वापस से बैक के अंदर। अब हम index dot H T M L को देखते हैं, अभी आपको अच्छे से दिख रहा होगा। इसको हम साइड में कर देते हैं क्योंकि इसकी इतनी ज़रूरत है नहीं, ये तो छोटा भी होगा तो भी चलेगा, कोई इतनी दिक्कत वाली बात नहीं है।
ये कुछ स्टाइलिंग वगैरह मैं लिख रहा था तो ये Code मैं क्लीन कर दूंगा, आप उसकी चिंता मत कीजिए, मैंने और क्लीन कर दिया इसको। अभी हम आते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो अभी मेन बात क्या है कि हमारे पास ये कलर स्विचर है, ये स्पैन है, इसके अंदर हमारे पास ये बटन्स है, क्लासेस हैं, और सबके अंदर एक आईडी लगी हुई है, ग्रे है, वाइट है, ब्लू है, येलो है। तो ये चार हमारे पास आईडीज़ हैं। स्पेशली आईडी हमने इसी हिसाब से दी ताकि हम उसके बेसिस पे कलर चेंज कर पाएँ। आपको और देनी है आप और भी दे सकते हैं। उसके साथ साथ हमारे पास सीएसएस भी है कुछ, जिसके आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, सीएसएस पे अभी हम फोकस नहीं कर रहे हैं। और हमारे पास एक स्क्रिप्ट है chai aur Code, यही तो स्क्रिप्ट होगी और कौन सी होगी। तो chai aur Code में जाके आप देखेंगे तो अभी हमारे पास कुछ भी नहीं है यहाँ पे, एकदम एम्प्टी है। तो अब इसको कैसे हम अचीव कर सकते हैं इस गोल को? तो देखिए सबसे पहले तो हमें एलिमेंट्स को सेलेक्ट करना पड़ेगा। किस किस एलिमेंट को? सारे बटन्स को सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना पड़ेगा, बॉडी को सेलेक्ट करना पड़ेगा। ऑब्वियसली बात है, बॉडी का कलर चेंज करना हमारा गोल है। तो दो एलिमेंट्स हमें यहाँ दिख रहे हैं, एक तो ये बॉडी है, बॉडी को तो हम कैसे सेलेक्ट करेंगे, document dot query selector body, ठीक है, बॉडी सेलेक्टर हो गया यहाँ पे, या फिर डॉक्यूमेंट बॉडी भी सेलेक्ट कर सकते हो, वो भी ठीक है। और ये सारे के सारे हमें बटन सेलेक्ट करने हैं। अब आप चाहे तो क्लास से सेलेक्ट करिए या फिर आईडी से सेलेक्ट करके एक एक बटन को होल्ड करिए। तो बेटर रहेगा कि मैं इन सबको एक साथ सेलेक्ट कर लूँ। क्यों? क्योंकि मैं लूप लगा सकूँ इस पर बाद में। ऑब्वियसली बात है, ईजी तरह से करना है तो लूप लगाना ज़्यादा ईजी लगता है मुझे, ठीक है। तो चलते हैं हमारे chai aur Code पे। तो सबसे पहले क्या करते हैं, बटन्स को लेते हैं। अब बटन्स को कैसे लेंगे? तो बटन्स को लेने के लिए मुझे सबसे पहले चाहिएगा डॉक्यूमेंट, और इसके अंदर मैं लिख सकता हूँ dot query selector. Query selector लूँ या क्वेरी सेलेक्टर ऑल लूँ? बटन सेलेक्ट करने हैं, सारे सेलेक्ट करने हैं, तो क्वेरी सेलेक्टर ऑल, ये लीजिए। अब इसके अंदर क्या लिखना पड़ेगा, सारे बटन्स लिखने पड़ेंगे, तो डॉट बटन्स, ठीक है। बटन्स है कि बटन है, एक बार वो भी चेक कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे हमारे पास बटन है, ठीक है, इतना काम तो हो गया। अब हमारे पास सारे बटन्स हमारे पास आ गए हैं, तो इसको एक वेरिएबल में होल्ड कर लेते हैं। तो ये लीजिए कॉन्स्ट, और इसको बोल देते हैं बटन्स, ये लीजिए। तो आप चाहें तो आप एक कॉन्सोल लॉग भी करा के देख सकते हैं कि चलिए कॉन्सोल लॉग करा लेते हैं, शॉर्टकट तो यहाँ काम करेगा नहीं, कॉन्सोल डॉट लॉग, और इसको बोलते हैं कि ये जो बटन्स है वो आप प्रिंट कर दो। तो यहाँ देखेंगे आपको बॉटम में एक छोटा सा कॉन्सोल का भी दिख जाएगा। तो देखिए वही हमारे पास नोड लिस्ट मिल गई है, नोड लिस्ट का प्रोटोटाइप भी हमने पढ़ लिया था। यहाँ पे हमें इतना डिटेल में नहीं दिखा रहा है, बट हम तो ऑलरेडी पढ़ के आए हैं, तो हमें पता है कैसे अब इसको काम करना है, ठीक है। तो ये हो गया बेसिक। अब इस कॉन्सोल लॉग की ज़रूरत नहीं है तो इसको हटा देते हैं। अब हमें क्या चाहिए, बॉडी भी चाहिए, ठीक है। तो हमने लिखा कॉन्स्ट बॉडी, क्योंकि वेरिएबल में होल्ड करना है। बॉडी कैसे लेंगे, आ, बहुत सारे तरीके हैं बॉडी को सेलेक्ट करने के। हम क्या करेंगे, document dot query selector use कर लेते हैं, और क्वेरी सेलेक्टर के अंदर डायरेक्ट हम टैग नेम दे देंगे। टैग नेम क्या है हमारे पास, बॉडी, ठीक है। तो बॉडी भी आ गई है और हमारे पास बटन्स भी आ गया है। इतना तो हमने डॉम के अंदर सीख लिया था, ठीक है जी। लेकिन अब क्या है कि बटन्स के ऊपर मैं लूप भी लगा सकता हूँ, हाँ जी बिल्कुल लगा सकता हूँ। लेकिन हमने इवेंट्स के बारे में थोड़ा नहीं पढ़ा था, थोड़ा सा हम देखेंगे कि इवेंट्स के बारे में कैसे क्या होता है।
तो इवेंट्स क्या होते हैं? ब्राउज़र के अंदर बहुत सारे इवेंट्स होते हैं। आप ब्राउज़र को जैसे कर्सर को मूव करते हैं, ये भी एक इवेंट है। इस टैब को क्लोज कर देंगे, वो भी एक इवेंट है। कहीं क्लिक करेंगे, वो भी एक इवेंट है। तो बहुत सारे इवेंट्स होते हैं। इवेंट्स के बारे में हम और पढ़ेंगे। अभी के लिए हमारा इतना सिर्फ एक गोल है कि जब भी आप इवेंट क्लिक करते हैं, उस इवेंट को आप फंक्शन में ले सकते हैं और उसके साथ कुछ एक्टिविटीज़ हम कर सकते हैं, जो कि हम देखेंगे। एक प्रोजेक्ट करते ही आपको समझ में आने लग जाएगा। इतना ज़्यादा कुछ डिफिकल्ट है ही नहीं, और क्योंकि मैं हूँ तो ईजी तो होगा ही होगा। ठीक है, तो ये हमने लिया बटन्स, तो ठीक है, ये लीजिए बटन्स। अब हमें पता है क्योंकि नोड लिस्ट मिली है, एच टी एम एल कलेक्शन नहीं, नोड लिस्ट मिली है, तो मुझे पता है उसके साथ मैं फॉर ईच लगा सकता हूँ। ठीक है, इतना तो आपको भी पता है, सजेशन में भी आ रहा है कि नोड लिस्ट पे लगा सकते हो। ठीक है जी, ये फॉर ईच मैंने लगा दिया। अब फॉर ईच के अंदर मुझे पता है कि मैं एक कॉल बैक लिख सकता हूँ। अब चाहे तो एरो फंक्शन लिखिए, चाहे तो रेगुलर फंक्शन लिखिए, जैसे चाहे आप लिखिए। ये लीजिए मैंने लिख दिया फंक्शन, और इस फंक्शन के अंदर क्या होगा, आ, हर एक, क्योंकि फॉर ईच लूप है तो हर एक बटन आपको मिलेगा वहाँ पे। आ, तो ये लीजिए, उसको मैं बोल देता हूँ बटन। ठीक है, अब इस बटन को मेरे को मिल गया है और इसको मैं कॉन्सोल लॉग कराता हूँ सबसे पहले तो, ताकि आपको एकदम क्लैरिटी मिले। कॉन्सोल डॉट लॉग, और देखते हैं बटन के अंदर हमें एक्चुअली में मिलता क्या है। ये लीजिए बटन हमने प्रिंट करा लिया, देखते हैं कॉन्सोल लॉग में। तो आपको पूरा का पूरा बटन मिल गया है, जो कि एच टी एम एल स्पैन है पूरा का पूरा, और उसके अंदर सारे एट्रीब्यूट्स भी आपको मिल गए हैं। टैग नेम मिल गया है, इनर एच टी एम एल आपको मिल गया है, एट्रीब्यूट्स उसके सारे मिल गए हैं कि क्या क्या एट्रीब्यूट्स है, क्लास मिल गई है, आईडी मिल गई है। तो एटलीस्ट मुझे सारे के सारे एलिमेंट्स उस बटन के मिल जाते हैं यहाँ पे। ठीक है, इतनी बात तो क्लियर आ गई। अब हम क्या करते हैं यहाँ पे, हम एक और यहाँ पे काम करते हैं छोटा सा। इस हर एक बटन के ऊपर हम एक इवेंट लिसनर लगाएंगे। अब इवेंट लिसनर क्यों लगाएंगे? क्योंकि देखिए इवेंट्स तो हमने पता है ब्राउजर के अंदर होते हैं, बट कोई उसको सुनने वाला भी तो चाहिए। देखिए कोई अकेला आदमी खड़ा होकर कुछ बोल रहा है और उसको कोई सुन ही नहीं रहा है, तो कब तक ही वो बोलेगा? नहीं बोलेगा। जैसे कि इस चैनल पे अगर मैं आपको सिखा रहा हूँ और कोई इस वीडियोस को देख ही नहीं रहा है या से, या उसको शेयर नहीं कर रहा है, सब्सक्राइब नहीं कर रहा है, तो मैं कब तक ही बोलूँगा? मैं सोचूंगा कि ठीक है कोई सुन ही नहीं रहा है तो इस वीडियोज़ को, सीरीज़ को बंद करो, कहीं और फोकस करें हमारे मेन चैनल पे जहाँ पे 8 लाख लोग सुन रहे हैं, तो वहाँ फोकस करेंगे। बट नहीं, मुझे पता है आप सुन रहे हैं, सब्सक्राइब कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पे भी तो हमें इवेंट्स के बारे में देखना है। तो इवेंट्स को कैसे लगाते हैं? किसी भी जगह आप इवेंट्स को लगा सकते हैं। कैसे लगाते हैं? सपोज करिए ये एक इंडिविजुअल बटन है, लूप्स लगेगा तो सब पे लग जाएगा। उस पर आप सिंपली ऐड इवेंट लिसनर का ये मेथड लगा सकते हैं। ठीक है, देखा था, बहुत ही आसान है कि आपने लगा दिया कि इवेंट लिसनर। इवेंट लिसनर मतलब अब यहाँ पे जो भी इवेंट होगा मैं सुनूंगा, लेकिन सारे इवेंट थोड़ा ना सुनने हैं। उसके ऊपर से माउस गया, वो पेज रिफ्रेश हुआ, पेज लोड हुआ, बहुत तरह के इवेंट्स होते हैं, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। तो सारे इवेंट्स तो मुझे नहीं सुनने हैं, मुझे सुनना है क्लिक इवेंट। ठीक है, आप चाहे तो माउस ओवर भी सुन सकते हैं। तो आप लिखते हैं यहाँ पे क्लिक। ठीक है, क्लिक इवेंट आपने सुन लिया, लेकिन अब क्लिक इवेंट हो तो क्या करो? हाँ, ये तो बड़ी अच्छी बात है। तो क्या करो, एक कॉल बैक लिख दो यहाँ पे। ये लीजिए फंक्शन और ये लिख दिया कॉल बैक।
ठीक है, तो इवेंट हो गया, अब हमने उस पर फंक्शन भी कर लिया। लेकिन क्या होता है, जब भी एक इवेंट होता है तो उस इवेंट को आपको साथ में कैरी करना होता है। वो, वो जो इवेंट ऑब्जेक्ट है उसके अंदर बहुत सारी डिटेल होती है। उन डिटेल्स में क्या-क्या आपको मिलता है वो तो मैं थोड़ा आपको बाद में बताऊंगा। अभी उसको आप ई नाम दे दीजिए। अब देखिए ये सिर्फ नाम है, आप ई नाम दीजिए, कुछ लोग इवेंट नाम देते हैं, आ, कुछ लोग हो सकता है सुपरमैन नाम दे दे, कुछ लोग हो सकता है उसको नाम दे दे चाय का, जो इच्छा है नाम दीजिए, वो है एक्चुअली में इवेंट का ऑब्जेक्ट ही, ठीक है। तो वेरिएबल के नेम से नहीं घबराना है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, उसको नाम दे देता हूँ कि ई नाम दे देता हूँ उसको, शॉर्ट रहेगा, ईजी रहेगा, ठीक है जी, ई नाम दे दिया। अब क्या करना है, सबसे पहले एक कॉन्सोल लॉग कराते हैं, ठीक है, console log, console dot log, क्योंकि कॉन्सोल लॉग से तो पता लगेगा ये इवेंट, और एक और कराते हैं ई डॉट टारगेट, ठीक है। दोनों के ऊपर मैं करवाना चाहता हूं ताकि एक्चुअली मैं आपको बता सकूं कि इवेंट, इवेंट तो वैसे बहुत बड़ा ऑब्जेक्ट है, अभी उसके बारे में इतना डिटेल में नहीं जाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने क्लिक कराया, सारे एलिमेंट्स आ गई है। अब मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ तो देखिए यहाँ पे आया माउस इवेंट आया, क्योंकि ई जो है माउस इवेंट है, लेकिन ये बहुत सारी वैल्यूज़ है, इज़ ट्रस्टेड, ट्रू और प्रोटोटाइप के अंदर और बहुत वैल्यूज़ आपको मिलती है, जैसे कि हमने नोड लिस्ट में देखा था, वो भी हम इंस्पेक्शन करेंगे, पूरा पढ़ेंगे उसके बारे में। और उसके बाद क्या है आपके पास ये एक स्पैन लिस्ट एलिमेंट भी आया, क्योंकि इवेंट डॉट टारगेट कि किस टारगेट से ये इवेंट आया है, तो उसके अंदर आपको देखिए H T M L span element मिला है वापस, और वापस आपको ये एट्रीब्यूट्स मिल गए हैं। तो अभी आपके पास ग्रे मिला है। अब मैं अगर येलो वाले पे क्लिक करता हूँ तो देखिए वापस से आपको जो H T M L span है, थोड़ा सा जूम कर देते हैं आपके लिए, तो ये देखिए H T M L span मिला है आपको यहाँ पे, और यहाँ पे एट्रीब्यूट्स मिले हैं, और इस बार आपको येलो बटन मिला है, पहले आपको ग्रे बटन मिला था। तो इवेंट डॉट टारगेट लिखते ही आपको पता लग जाता है कि ये इवेंट आ कहाँ से रहा है। और भी बात करेंगे इसके बारे में डिटेल में। तो चलिए अब मुझे अगर पता लग गया है कि इवेंट डॉट टारगेट है और उसके अंदर मैं आईडी निकाल सकता हूँ, कैसे निकालूंगा आईडी? डॉट लगा के, डॉट आईडी, तो मुझे ग्रे येलो जो भी हो मिल जाएगा। तो अब करना क्या है, अब इतनी जब बात हो ही गई है तो उसके बाद तो सारा काम आसान है। आप if else लगाइए, स्विच केस लगाइए, आपको जैसा, मैं if else से करता हूँ, आप स्विच केस से करिएगा, ठीक है। तो ये लगाइए मैंने सिंपली if, if statement के अंदर मैं चेक करूँगा कि ये जो इवेंट डॉट टारगेट है और इसके अंदर जो आईडी हमें मिल रही है उस आईडी की वैल्यू क्या है। तो सबसे पहला हमारे पास क्या है, ग्रे है, तो मैं ग्रे को सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब मैंने जी आर ई वाई लिखा है कि ए वाई लिखा है, देखना पड़ेगा। आ, हाँ जी, जी आर ई वाई लिखा है मैंने यहाँ पे, ठीक है। चाय तो चलती रहेगी, देखिए Code चलेगा तो चाय भी चलेगी, प्लीज़ इग्नोर करिएगा उसको, ठीक है। तो अब क्या करूँगा मैं यहाँ पे, मेरे पास बॉडी तो है ही, ये तो आपको आता है। देखिए डॉम में मैंने इतनी प्रैक्टिस कराई थी कि अगर इतनी देर अंदर आप आ जाएं तो आप एक बॉडी का कलर तो चेंज कर ही सकते हैं, ठीक है। बॉडी डॉट, ये लीजिए स्टाइल मैंने ले लिया। अब क्या है, बैकग्राउंड कलर।
बैकग्राउंड कलर, ठीक है जी। अब इस बैकग्राउंड कलर को क्या करना है, आप चाहें तो यहाँ पे हार्ड कोड वैल्यू भी लिख सकते हैं ग्रे, या फिर अगर आपको थोड़ा और प्रोग्रामिंग प्रैक्टिस अच्छी करनी है तो एक्चुअली में क्या करिए, उसको सीधा हार्ड कोड वैल्यू की जगह E dot target dot I D, क्योंकि उसके अंदर भी तो वैल्यू ग्रे ही है, तो वो आप लिख सकते हैं इस तरह से, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सेव, ठीक है जी। तो अब इसको मिनिमाइज करते हैं और देखते हैं, ये ग्रे पे क्लिक करा, बॉडी ग्रे हो गई है, बहुत ही ईजी। आप इसको वापस से रिफ्रेश कर सकते हैं, ये क्लिक करा, ग्रे हो गया है। अब इसी तरह से क्या कर सकता हूँ मैं, और भी वैल्यूज़ को कर सकता हूँ। तो ठीक है, ग्रे हो गया, ये वाइट हो जाएगा, ये ब्लू हो जाएगा, ये येलो हो जाएगा, ठीक है। कॉपी पेस्ट ही करा है और क्या करा है। तो मुझे क्या करना है, यहाँ आके लिखना है सिर्फ कि देखो ये वाइट है, ये ब्लू है और ये येलो है। अगर आपको और भी बटन्स लगाने हैं और भी लगाइए, कौन चिंता है, कौन सी चिंता वाली बात है। बस इतना सा काम करना था। तो ये देखिए ग्रे है, ये वाइट है, ये ब्लू है, ये येलो है, बस इतना सा काम करना है। अच्छा, अब इससे अच्छी बात क्या है कि मैं यहाँ पे इंडेक्स एच टी एम एल के अंदर जा सकता हूँ और इसको बोल सकता हूँ कि यार एक काम करो, एक और डुप्लीकेट कर दो और इस बार आईडी क्या करो, इसकी आईडी कर दो, पर्पल करते हैं, ये लीजिए पर्पल। तो ये पर्पल आपने कर दिए, लेकिन ऑब्वियसली बात है क्लास बटन है, आईडी पर्पल है, तो मेरे पास सीएसएस के अंदर अभी वहाँ पे पर्पल नहीं है, बट ठीक है सीएसएस में पर्पल नहीं है, वाइट ही दिखेगा, बट इसके अंदर मुझे पता है ये पर्पल है। तो कोड के अंदर क्या चेंज आएगा, कोड के अंदर कुछ चेंज नहीं आएगा। आपको क्या करना है, देखना है कि अच्छा उसकी आईडी पर्पल है तो आप उसका कलर भी टारगेट वाला जो पर्पल है वही सेट कर दो। तो सेव किया, अब यहाँ पे क्लिक करा, ऑब्वियसली बात है पर्पल हो गया है वो सेट। ऑब्वियसली बात है सीएसएस के अंदर मैंने उसको पर्पल नहीं डिनोट करा है, बट इतना तो आप समझ ही सकते हैं। अब आप एडवांस हो गए हैं, आपको चीज़ें समझ में आने लगी है, ठीक है। ये सिर्फ मैंने आपको डेमो दिखाने के लिए करा था। अच्छा, तो अब क्या है कि ये कोड आपको चाहिएगा तो है ही, ऑब्वियसली बात है, आप कहेंगे सर कोड तो दो हमें, क्योंकि अगर हमसे नहीं हो पाया तो एटलीस्ट रेफरेंस तो देख पाएँ। हाँ जी बिल्कुल। तो इसको हम करेंगे कॉपी और चलते हैं हमारे ब्राउज़र के ऊपर, और यहाँ पे कॉन्सोल लॉग हितेश तो मैं रहने देता हूँ और उसके नीचे सारा कोड यहाँ पे लिख देते हैं। तो अब इससे हुआ क्या, ये कोड मैंने लिखा तो आपको ये सारा का सारा कोड यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। तो इसको मैं पुश भी कर देता हूँ हैंड टू हैंड कि हमने प्रोजेक्ट वन कंप्लीट किया है। तो ये हो गया हमारा प्रोजेक्ट वन कंप्लीट, कंप्लीट तो नहीं कहेंगे इसको, सोल्यूशन कोड लिख देते हैं। अरे कीबोर्ड पता नहीं क्या कर रहा है, सोल्यूशन कोड, ठीक है जी। इसको कर देते हैं कमिट। अरे कमिट तो कैसे करें, पहले इसको स्टेज ही नहीं करा हमने। हाँ, गिट पे वीडियो बनाएं क्या? बनाएंगे बनाएंगे, बहुत जल्दी बनाएंगे। तो इस पर कमिट कर देते हैं और इसको पुश कर देते हैं ताकि आपके पास ईजिली कोड मिल जाए, ठीक है जी। अब यहाँ पे जाते हैं हमारे chai aur Code में, रिफ्रेश करके देख लेते हैं कि आया भी है कि कोड नहीं आया। तो ये हो गया हमारा प्रोजेक्ट सेवन।
ठीक है जी, इसकी मार्कडाउन फाइल है हमारे पास, ये लीजिए, आपको बस क्लिक करते ही दिख रहा है एकदम बढ़िया, कुछ भी नहीं करना है, ऑटोमेटिकली आपको कॉपी भी मिल गया है क्योंकि मार्कडाउन है, बस क्लिक करिए, सारा Code कॉपी। देखा कितना आसान था। ठीक है, तो काफ़ी आपको थोड़ा बहुत जानने को मिल गया है कि आप इवेंट्स किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, कैसे उन सबको यूज़ कर सकते हैं और कैसे डॉक्यूमेंट मैनिपुलेशन कर सकते हैं। अच्छा, अब सबसे बेस्ट बात आपको बताते हैं कि आपने कहा कि ये तो सर आपने कर दिया, अब मैं यहाँ पे प्रैक्टिस कैसे करूँगा? अरे आपकी प्रैक्टिस तो बहुत आसान है, आप इसी यूआरएल पे जाइए। अभी तो हम दूसरे यूआरएल पे आ गए, हम वापस जाते हैं यहाँ पे और यहाँ से हम यूआरएल का लिंक कॉपी कर देते हैं, कॉपी लिंक एड्रेस, यहाँ पे जाते हैं और एक नया टैब ओपन कर लेते हैं। अभी सफारी में टैब कहाँ से हम ओपन करते हैं, यहाँ से सफारी कम यूज़ करता हूँ मैं तो ठीक है, इस पेज को तो लीव कर दीजिए। ये आ गए हम वापस से उसी पेज पे, ओपन करिए आराम से सफारी में, क्रोम में, जहाँ आपको ओपन करना है ओपन करिए। ये आपको मिल गया प्रोजेक्ट। अब आप गए यहाँ पे कि ये मुझे करना है कलर वन बैकग्राउंड चेंजर और इसके chai और Code में गए, देखिए कुछ भी Code नहीं है। जितनी बार चाहें उतनी बार प्रैक्टिस करिए, अलग-अलग तरीके से करिए, if else के साथ करिए, स्विचेस के साथ करिए, जैसे भी आपको करना है, कोई और अप्रोच यूज़ करनी है वो अप्रोच यूज़ करिए। तो देखिए कितना अच्छा आपके लिए प्लेग्राउंड बना दिया है। तो इस बात पे एक लाइक तो बनता है और एक शेयर भी बनता है। ठीक है जी, तो आपको ये तो आ गया समझ में। अब चलते हैं हमारे दूसरे वाले प्रोजेक्ट के ऊपर, जो कि बहुत आसान है कंपेयर में। आ, इसके अंदर थोड़ा सा फॉर्मूला लगेगा। फॉर्मूले पे हम ज़्यादा नहीं जाएंगे, आप जब चाहे उस फॉर्मूले को देख सकते हैं। आप सिंपली गूगल करिए और यहाँ पे लिख दीजिए कि how to find how to find B M I index. ये लीजिए, तो B M I index formula चाहिए मुझे, फॉर्मूला। तो आपको फॉर्मूला मिल जाएगा कि weight in kilograms divided by height in metres squared. और यहाँ पे भी दे रखा है कि ठीक है, हाइट वेट को मल्टीप्लाई करके आप इसको स्क्वायर कर सकते हैं। तो ठीक है, फॉर्मूले पे हम ज़्यादा नहीं जाएंगे क्योंकि वो तो मैथमेटिकल टर्म है, वो तो आप कभी भी लगा सकते हैं। बेसिक ये है कि अभी हम इस प्रोजेक्ट को कैसे हैंडल करेंगे। देखिए, क्लिक करिए वापस से, प्रोजेक्ट टू स्टार्ट कर रहे हैं हम यहाँ से, टाइम स्टैम्प डाल दीजिएगा प्लीज़, इतना तो आप कर ही सकते हैं। तो बी एम आई जनरेटर हम यहाँ पे डालते हैं। तो देखिए, हाइट चाहिए सेंटीमीटर में, यहाँ पे वेट दे दीजिए के जी के अंदर, और यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे कैलकुलेट, तो यहाँ पे आपको एक कैलकुलेशन दिख जाएगा। और B M I weight guide है कि अंडर वेट क्या है, तो अगर आपका रेशो आ रहा है इस तरह का, नॉर्मल इस तरह का है, ग्रेटर इस तरह का है, तो आपको वैल्यूज़ मिल जाती हैं। अच्छा, इस प्रोजेक्ट को कैसे हैंडल करेंगे? सबसे पहले तो हम देखेंगे कि ये प्रोजेक्ट कर क्या रहा है और कैसे इसका एच टी एम एल है। तो ये इसका एच टी एम एल स्ट्रक्चर है। अब क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, मैंने थोड़ा सा यहाँ पे चेंजेस कर दिए थे, तो वर्क स्पेस सेटिंग फिर से चेंज करनी पड़ेगी ताकि आपको दिखे Code. मैं काम करता हूँ इसको आपके सामने ही, मैं इसको चेंजेस को सेव कर देता हूँ ताकि आप सभी को ये दिखे। तो वर्क स्पेस सेटिंग्स को मैं परमानेंटली चेंज कर देता हूँ ताकि थोड़ा सा हमें ईजी रहे। तो यहाँ पे वापस से हम फॉन्ट साइज़ को, इसको हम चेंज कर देते हैं। तो फॉन्ट साइज़ को हम ट्वेंटी कर देते हैं। आप भी इतना छोटे, अरे ये क्या हो गया, ट्वेंटी, हाँ जी अभी ठीक है। <laughs> तो मैं इसको सेव कर देता हूँ यहाँ पे। अब जैसे मैं यहाँ पे भी कुछ सेव करता हूँ ना, तो एक्चुअली में होता क्या है, आपको वहाँ पे वो सेव जितना भी सब है बाय डिफ़ॉल्ट मिल जाता है। तो मुझे कुछ नहीं करना, बस इसको एक बार रीलोड करना है।
और देखिए अब मुझे वो सारे सेटिंग्स बाय डिफ़ॉल्ट मिल जाएंगे ऑन। हाँ, एक बार मैं यहाँ पे प्रोपोगेट करता हूँ तो ऑटोमेटिकली सारा आ जाता है। कई बार थोड़ा सा टाइम लगता है, दो चार मिनट, पर ठीक है चलेगा। एक बार और रिफ्रेश कर लेते हैं हम इसको। ये लीजिए, हाँ जी, अभी हमें थोड़े से बड़े Code दिख रहे हैं, ठीक है। इसलिए तो मैं मेरे वाले में नहीं कर रहा हूँ क्योंकि वहाँ कुछ भी करूँगा सेव होगा तो सबको मिलेगा। मैं चाहता हूँ हम प्ले ग्राउंड में खेलें, ठीक है। तो ये आ गया एच टी एम एल पे। तो एच टी एम एल के अंदर वही हमारे पास बेसिक नेविगेशन बार है टॉप पे। यहाँ पे हमारे पास एक डिव है पूरा का पूरा जो कि है कंटेनर। लास्ट में हमारी स्क्रिप्ट लोड हो रही है javascript की, चार Code. ये हमारा बी एम आई कैलकुलेटर है, ठीक है जी, बी एम आई कैलकुलेटर ये रहा। अब यहाँ पे हमारे पास एक फॉर्म है। अब देखिए फॉर्म पे जब इवेंट होते हैं ना तो बहुत सारे कॉन्सेप्ट और भी आते हैं, अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे। इवेंट बबलिंग का भी कॉन्सेप्ट होता है, बहुत सारे और भी चीज़ें अभी डिस्कस नहीं करेंगे, एक्स्ट्रा डेडिकेटेड वीडियो में करेंगे, तो उस पर मत जाइएगा अभी। तो यहाँ पे देखिए एक आपके पास लेबल है, उसके बाद एक आपके पास इनपुट है और इनपुट से हाइट है। अब पहला जो हम प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे वो क्या है कि इनपुट के अंदर से हमको वैल्यूज़ कैसे निकालनी है, ठीक है, वो इवेंट के थ्रू ही निकलती है। यहाँ पे फिर दूसरा आपके पास आ गया है कि दूसरा भी एक और लेबल है जिसका आईडी वेट है, तो वहाँ से वैल्यू निकालनी है, ठीक है जी। एक बार वैल्यू आ गई तो मैं उसको सिंपली कैलकुलेट तो मैं कर ही लूँगा, उसको चाहे मल्टीप्लाई करूँ डिवाइड करूँ, जो भी मैं कर रहा हूँ वो कोई ज़्यादा बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। दूसरा है यहाँ पे हमारे पास रिजल्ट। अब रिजल्ट क्या है कि अभी आप देखेंगे रिजल्ट तो यहाँ पे जैसे आप लिखते हैं हितेश, तो ये आपके पास हितेश है, इस तरह का रिजल्ट आता है। बाय डिफॉल्ट इसके अंदर कुछ भी नहीं है, बट यहाँ पे हम रिप्लेस कर देंगे। तो डॉम में हमने पढ़ा था कैसे हम inner H T M L, inner text, बहुत सारी वैल्यूज़ को लेके हम यहाँ पे इंजेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, बहुत आसान है, वो भी कर देंगे। और ये जो गाइड है ये सिर्फ आपके लिए है या फिर यूज़र के लिए जो भी यूज़ करेगा, इससे हमें कोई इतना मतलब है नहीं। तो देखा दिखने में बड़ा कॉम्प्लेक्स लग रहा था, बट जैसे ही आपने थोड़ा सा एनालाइज करा तो देखा कि उसमें कुछ था ही नहीं इतना बड़ा। तो ठीक है, चलते हैं। अब जैसे मैंने यहाँ पे सेव करा तो प्रोजेक्ट फोर्क हो गया, बट एक्चुअली मैं फोर्क हुआ नहीं है क्योंकि साइन इन ही नहीं हूँ मैं अभी उसके अंदर, तो कोई प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं है। तो चलते हैं। तो अच्छा, सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आ, हमें सबसे पहले इस फॉर्म को सेलेक्ट करना पड़ेगा। अच्छा, फॉर्म को क्यों सेलेक्ट करना पड़ेगा? क्योंकि देखिए फॉर्म पूरा ही सेलेक्ट करना पड़ेगा क्योंकि उस फॉर्म के अंदर ही आपके पास सबमिट बटन है। जैसे आप यहाँ जाएंगे बी एम आई, ये जो कैलकुलेट बटन है ये एक्चुअली में सबमिट बटन है, फॉर्म को सबमिट करते टाइम। तो यहाँ पे जो हम इवेंट के बारे में बात करेंगे वो करेंगे एक सबमिट टाइप का इवेंट। यहाँ पे क्लिक वाला इवेंट नहीं है क्योंकि फॉर्म है, इसलिए कह रहा था कि थोड़ा सा पेशेंस रखिए, जैसे हम इवेंट्स के बारे में पढ़ेंगे तो और ज़्यादा आपको सहूलियत रहेगी, बट कोई बात नहीं, कुछ चीज़ें हम चलते भी सीख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करिए, ये लीजिए हमारे पास आ गया डॉक्यूमेंट, इसके बाद क्वेरी सेलेक्टर। क्या क्वेरी सेलेक्टर के अंदर डायरेक्ट ही दे दीजिए, क्लास आईडी की ज़रूरत ही नहीं है। आप ये लीजिए फॉर्म, इसको एक वेरिएबल में होल्ड कर लें, ये लीजिए कर लिया, ठीक है। तो फॉर्म तो हमारे पास आ गया है, ठीक है जी, इतनी कहानी तो हमें क्लियर है एकदम। ये आ गया हमारे पास पूरा फॉर्म, ये जो फॉर्म है पूरा का पूरा हमारे पास आ गया है, ठीक है। अब फॉर्म क्या होता है, जब भी सबमिट होता है तो आपने शायद पढ़ा होगा कि या तो पोस्ट टाइप से सबमिट होता है फॉर्म या फिर गेट टाइप से सबमिट होता है। लेकिन जब भी सबमिट होता है तो उसकी वैल्यूज यूआरएल में या फिर सर्वर के पास चली जाती है। उसको हमें रोकना पड़ेगा क्योंकि हम सर्वर पे तो भेज नहीं रहे, तो जो भी डिफॉल्ट एक्शन है फॉर्म का वो रोक लो यहीं पे, ठीक है जी। वो रोकने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक आपको इवेंट्स के ऊपर ही मेथड मिलता है।
हाँ जी, चाय तो चलेगी, देखिए Code है तो चाय चलेगी। तो देखिए फॉर्म है, इसके ऊपर भी आप वही सेम अपना ऐड इवेंट लिसनर, हाँ ये सेम रहेगा सब जगह ऐड इवेंट लिसनर। तो इस बार कौन से इवेंट को देख रहे हैं आप? वही हमारा क्लिक नहीं, वो क्लिक इवेंट नहीं देख रहे हैं हम, इस बार सबमिट इवेंट देख रहे हैं। अच्छा, इन इवेंट्स की लिस्ट कहाँ से मिलेगी? अरे अभी तो बताया कि ये तो पेशेंस रखना पड़ेगा, जब हम इवेंट्स के बारे में बात करेंगे तब देखना पड़ेगा। ठीक है, वापस से वही आपको एक कॉल बैक मिलता है, तो ये लीजिए कॉल बैक ले लिया। कॉल बैक के अंदर क्या मिलेगा? ई, इवेंट, चाय, सुपरमैन, जो भी आप बोलना चाहें। ठीक है, तो सबसे पहला काम क्या होता है, ई के साथ हम उसको बोलते हैं कि प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट, यानी कि आपका जो भी डिफ़ॉल्ट एक्शन है वो पहले एक मिनट के लिए आप रोको, कहीं सबमिट वबमिट मत कर दो। ठीक है, अब क्या है कि अब हमें चाहिए वैल्यूज़। कौन सी वैल्यूज़ चाहिए? बहुत ही आसान है देखना। एक तो हमें चाहिए ये हाइट और एक चाहिए हमें ये वेट। ठीक है जी, अब क्या है कि हर बार जब आप फॉर्म के अंदर इवेंट आए तब उन वैल्यूज़ को सेलेक्ट करें। कुछ लोग क्या करते हैं, यहीं सेलेक्ट कर लेते हैं। अच्छा, अंतर है बहुत, पहले मैं आपको लिख के बताता हूँ यहाँ पे कैसे उनको सेलेक्ट करेंगे, बस उसके बाद डिस्कस करेंगे कि डिफरेंस क्या है। तो हम क्या करेंगे, सिंपली बोलेंगे हमारा ये जो डॉक्यूमेंट है इसके अंदर एक क्वेरी सेलेक्टर लगा दो। क्वेरी सेलेक्टर लगा के हमें क्या चाहिए, आईडी है हमारे पास, तो आईडी दे देते हैं हम आपको, ये लीजिए। आईडी पहले दे देते हैं, क्या हाइट दें वेट दें, हाइट दे देते हैं, ये लीजिए हाइट दे दी। अच्छा, हाइट देने के बाद आपको क्या करना है, सिर्फ डॉट वैल्यू लिखनी है उसकी, तो आपको वैल्यू मिल जाएगी। बड़ा ईजी डॉम है, तो इनपुट की वैल्यूज़ इस तरह से आपको मिल जाती है। ठीक है, लेकिन जो वैल्यू आपको मिलती है वो कैसी मिलती है, स्ट्रिंग में। और याद है सबसे पहले जब आप सीरीज़ को बोरिंग समझ रहे थे, हाँ, तब हमने सिखाया था कि स्ट्रिंग के अंदर से कैसे आप उसको इंट में पास कर सकते हैं, फ्लोट में पास कर सकते हैं वैसे। तो ये लीजिए, हमने इसको कर दिया रैप और इसको बोला क्या करो तुम, आ, इसको सिंपली पार्स इंट कर दीजिए। तो अब जो भी वैल्यू आपको स्ट्रिंग में मिली है वो इंटीजर में पार्स हो गई है। ठीक है, यहाँ पे हमने चेकिंग नहीं करी है अभी कि वो पार्स हो सकती है कि नहीं हो सकती, किसी ने ए लिख दिया क्या लिख दिया, उसके बारे में अभी चिंता नहीं, बहुत और कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट बनाएंगे तब चिंता करेंगे इसकी। इसको होल्ड कर लेते हैं, ये लीजिए, इसको बोल देते हैं हम हाइट, ये लीजिए। ठीक है, थोड़ा सा इसको और साइड कर लेते हैं ताकि आपको इजीली दिख जाए, क्योंकि टेक इससे तो हमें मतलब नहीं, यूआई से तो <laughs> यूआई तो कुछ भी हो। एक और कॉपी ले लेते हैं इसकी, इसको बोल देते हैं, ये लीजिए। अरे क्या क्या लिख दिया मैंने ये, अरे क्या क्या ओपन हो जाता है ये। ठीक है, ये लीजिए वेट लिख लिया और ऑब्वियसली बात है इसकी आईडी भी, ये लीजिए वेट लिख दिया। अच्छा, अब डिफरेंस क्या है कि अगर ये हाइट आपने यहाँ लिखा वर्सेस ये हाइट अगर आपने फॉर्म के बाहर लिखा तो क्या होगा। देखिए एक्चुअली में क्या है, जब आप क्लिक करना चाह रहे हैं एकदम उसी टाइम पे आप उन वैल्यूज़ को लेना चाह रहे हैं, उस इवेंट के ऊपर आप वैल्यूज़ को लेना चाह रहे हैं, क्योंकि क्या होगा अगर आप उस वैल्यूज़ को बाहर लिख देंगे यहाँ पे तो क्या होगा, जैसे ही पेज लोड होगा आपकी स्क्रिप्ट तो रन हो गई है, और जैसे ही पेज लोड हुआ तो वो एम्प्टी वैल्यू आपके इस हाइट के अंदर स्टोर हो जाएगी। तो एम्प्टी वैल्यू चाहते हो कि उसके अंदर कुछ वैल्यू चाहते हो, आपके ऊपर है, यूज़ केस है। हमारा यूज़ केस अभी क्या है कि हम उस वैल्यूज़ के अंदर जो भी वैल्यूज़ हैं सबमिट करने के बाद तब हम उन वैल्यूज़ को एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं, खाली वैल्यूज़ नहीं चाहिए। तो यहाँ पे अगर आप लिखेंगे तो वो हो जाएगा गलत। तो क्या होगा, This use case will give you empty value. मैंने बहुत सारे लोगों को देखा, कई कोर्सेज वगैरह के अंदर मैंने कई कंपनियों के लिए पढ़ाया, वहाँ पे लोग क्या है इसी के अंदर बस परेशान होते रहते हैं कि अरे हमारी वैल्यूज़ तो एकदम एम्प्टी आ रही है और कैसे अब करें उसको, क्योंकि इसके बाद का Code तो बहुत ईजी है, इसके बाद तो कुछ है ही नहीं एक्चुअली में। ठीक है, थोड़ा सा आपको मैं ये भी बता देता हूँ कि अभी जो हाइट और वेट लिए इसके ऊपर कैलकुलेशन करके हमारा Code क्या फट सकता है पूरा का पूरा। तो हम थोड़े से चेक्स लगा लेते हैं। ज़्यादा तो चेक्स अभी मैं डिस्कस नहीं करूँगा आपसे, क्योंकि अभी हम उस पोजीशन पे नहीं है इतना कॉम्प्लेक्स Code की, बट थोड़े से पोजीशंस के बारे में बात कर लेता हूँ। तो ठीक है, तो हम क्या करते हैं, आ, हमारे पास एक्चुअली में अगर आप देखेंगे तो हमारे पास एक रिजल्ट्स भी है, है ना। तो रिजल्ट्स को अभी हमने नहीं लिया है, उसको भी लेंगे हम, यहीं पे ले ही लेते हैं एक्चुअली में। आ, अगर आप देखें गौर से तो ये हमने बात करी थी इसके बारे में थोड़ी सी, ये रिजल्ट्स आईडी है, इसको भी ले ही लेते हैं ताकि हम रिजल्ट्स को भी ले पाएँ। रिजल्ट्स को भी हम लेते हैं यहाँ पे, तो इसको बोल लेते हैं रिजल्ट या रिजल्ट्स, रिजल्ट्स है एक्चुअली में, हाँ जी रिजल्ट्स है, तो इसको भी रिजल्ट्स ही बोलेंगे। और क्वेरी सेलेक्टर के थ्रू हम ले लेते हैं, डॉट वैल्यू की उसकी ज़रूरत है नहीं, तो ये लीजिए डॉट रिजल्ट्स। और पार्स इंट की भी करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो सिर्फ एक एलिमेंट है, तो ये लीजिए, तो ये लीजिए, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा अपना चेक करेंगे, अगर वो चेक सारे सही निकलते हैं तो क्या करेंगे, रिजल्ट्स के अंदर हम वैल्यूज़ ऐड कर देंगे। तो वैल्यूज़ ऐड करने के लिए हमें पता है इनर एच बहुत ही आसान है, आप चाहे तो इनर टेक्स्ट, वो डिस्कशन हम कर चुके हैं, दोबारा नहीं करेंगे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे उसको लिख देंगे कि please give a valid height, क्योंकि हाइट पे चेक्स लगा रहे हैं, एज इट इज़ कॉपी कर लेंगे फिर इसको। अच्छा, कौन कौन से चेक्स लगा सकते हैं, तो देखिए हाइट आपके पास आ गई है पार्स होके इंट में, तो सबसे पहले तो क्या है, वो एम्प्टी नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और, और दूसरी कंडीशन, क्योंकि मैं बोल रहा हूँ और दूसरी कंडीशन, तो और वैल्यू लगा दीजिए, ये लीजिए। और क्या चेक करना चाहेंगे, तो और कौन कौन सी वैल्यूज़ हैं, और क्या क्या चाहते हैं। अगर ज़ीरो से कम दे रहा है तो भी मैं नहीं चाहता, ठीक है। और अगर वो नॉट अ नंबर है, यानी कि नंबर ही नहीं है, तो भी क्या है। अच्छा, यहाँ पे क्या है, एक पुरानी टेक्निक और नई टेक्निक है। कई लोग क्या चेक करते हैं कि if height is equals to या नॉट इक्वल्स टू, इस तरह से uh, जैसे चेक करते हैं is not equals to N A N. ये एक्चुअली में पुरानी टेक्निक है, इसको यूज़ मत करिएगा। मैं आपको बेटर टेक्निक बताता हूँ जो आजकल भी यूज़ होती है और एक्चुअली में जो javascript की अपडेटेड टेक्निक है, रिकमेंडेड है डॉक्यूमेंटेशन में। वो क्या बोलते हैं कि आप इस एन ए एन मेथड को यूज़ करिए और इसके अंदर आप दे दीजिए हाइट को। तो अगर वो ट्रू होगा तो ट्रू हाइट अगर ट्रू होगी, मतलब नंबर में कन्वर्टेबल होगी, नॉट अ नंबर नहीं होगी, नंबर में होगी कन्वर्टेबल, तो आपको इसका वैल्यू ट्रू मिल जाएगा, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। और अगर फॉल्स मिलता है तो हम आगे बढ़ना भी नहीं चाहते हैं, ठीक है। तो ये आपको मिल जाएगा बेसिकली, ठीक है। तो अब इसको हम कर देते हैं सेव, क्योंकि इतना काम तो पहले चेक कर लें। तो देखिए अब हमने दिया कैलकुलेट, तो इसने कहा please give a valid height, ठीक है। अभी स्क्रॉल हो रहा है वो, ठीक है, कोई बात नहीं।
और इसके बाद हम क्या देख सकते हैं, यहाँ पे अगर मैं मान लीजिए हाइट को देता हूँ एक ए जो कि कन्वर्ट नहीं हो सकता, इसको देता हूँ कैलकुलेट, तो वो वापस से बोलेगा कि प्लीज़ गिव ए वैलिड। और अगर मैं यहाँ पे थ्री दे देता हूँ तो कैलकुलेट करता हूँ तो ये कुछ नहीं बोलेगा। अभी हमने उसको रीसेट नहीं करा है, ठीक है, वो बात है, बट अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे एक हाइट की वैल्यू भी दे सकता हूँ। तो इसको चाहें तो हम बैकटिक्स में कन्वर्ट कर सकते हैं ताकि आप देख सकें कि एक्चुअली में ये वैल्यू जो है चेंज हो रही है। तो ये लीजिए डॉलर के साथ दे दिया है और जो भी हाइट की वैल्यू है वो हाइट की वैल्यू भी यहाँ पे दे देते हैं, ठीक है। सेव किया तो सपोज करिए ए दिया, कैलकुलेट किया तो इसने बोला please give a valid height not a number, देखा आ गया एकदम बढ़िया। और अगर मैं यहाँ पे दे देता हूँ इसको थ्री तो कैलकुलेट किया तो please give a valid height, actually में एक्चुअली में हम उसको चेंज कर ही नहीं रहे क्योंकि इफ़ ये कंडीशन तो रब तभी रन होगी, ये वैल्यू तभी सेट होगी जब ये रन होगा, ठीक है। Code लॉजिक भी आप समझ ही रहे हैं, वरना क्या करो इसको हाइट पे ही सेट कर दो, ठीक है जी। तो जस्ट देखने के लिए तो सेव करते हैं, तो हम यहाँ पे करते हैं फोर, कैलकुलेट किया तो देखिए फोर सेट हो गया। लेकिन बोलते हैं four A A A, calculate किया तो वो भी फोर में कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन अगर आप ए ए ए करते हैं, कैलकुलेट करते हैं तो नॉट ए नंबर. ये सारा का सारा डिस्कशन मैंने स्टार्टिंग में आपको करवाया था, उम्मीद है आपको याद होगा, ठीक है जी। तो चलिए ये समझ में आ गया। अब हम वेट के अंदर भी एग्जैक्ट सेम करेंगे। अब ये तो सिर्फ मैंने आपको समझाने के लिए किया था। कॉपी पेस्ट कर लेते हैं इसको, ये लीजिए। अब इसी तरह से वेट का भी चेक कर लीजिए, वेट में भी सेम ही चेक्स हैं कि वेट एम्प्टी नहीं होना चाहिए, ज़ीरो से भी। अच्छा वेट को यहाँ पे भी चेक करना पड़ेगा, अरे ये इसको कॉपी कर लेते हैं ताकि मैं कोई स्पेलिंग मिस्टेक ना करूँ सब जगह। ये लीजिए, ठीक है। तो ये हमारे पास वेट आ गया, ओके। तो यहाँ पे हम वेट को भी लिखते हैं, ठीक है जी। तो इतना काम तो हमारे पास अभी हो गया है एकदम परफेक्ट, कि अब हमारे पास हाइट भी है और हमारे पास वेट भी है, ठीक है जी। अब हम क्या करते हैं कि अगर सारा का सारा काम यहाँ पे अच्छा हो रहा है कि अगर हमारे पास हाइट भी है तो हम यहाँ पे क्या करते हैं एल्स if लगा देते हैं एक्चुअली में, क्योंकि हाइट भी चेक हो जाएगी, वेट भी चेक हो जाएगी। वैसे तो इस Code में भी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं, अब ठीक है, एक अच्छे सिंटैक्स के लिए हम लगा देते हैं और इसको ले जाते हैं सेम लाइन पे। तो एल्स if, तो वेट भी चेक कर लिया है, तो ठीक है। अगर ये सारा चेक हो गया तो फिर हम एल्स केस में क्या करेंगे यहाँ पे कि ठीक है सब बढ़िया अगर आ रहा है तो क्या करो बी एम आई कैलकुलेट कर लो। अब बी एम आई कैलकुलेट करने के लिए चाहिए फॉर्मूला। अब देखिए फॉर्मूले पे मैं आपको ज़्यादा परेशान नहीं करूँगा यहाँ पे, क्योंकि फॉर्मूला तो देखिए आप जैसे चाहे लिख सकते हैं। मैं आपको फॉर्मूला डायरेक्ट ही दे देता हूँ, ये लीजिए मैंने नोट्स में लिख रखा है, तो ये हमारे पास फॉर्मूला है, ठीक है। फॉर्मूला क्या कहता है कि जैसा कि अभी हमने देखा था how to find a B M I index, तो weight in kilograms divided by height in metres squared, तो वही सेम एग्जैक्ट है। वेट है हमारे पास और उसके बाद हाइट जो है वो हमने मल्टीप्लाई कर दिए तो कि, क्योंकि वो हमें उस वैल्यू में चाहिए थी एग्जैक्ट, और हाइट स्क्वायर्ड मतलब हाइट इनटू हाइट, तो ठीक है हमने वो ले लिया है। और टू फिक्स टू इसलिए किया है क्योंकि मल्टीप्लाई डिवाइड करने के बाद कई बार जो नंबर है वो बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग आ जाता है डेसिमल के बाद, हमें इतना नहीं चाहिए तो हमने टू फिक्स्ड उसको लगा दिया यहाँ पे कि दो डेसिमल वैल्यू तक दिखा दो, इसके बाद मुझे रिक्वायरमेंट नहीं है। तो ये हमारा हो गया फॉर्मूला। अब देखिए इसी तरह से आप चाहें तो अपना टेम्परेचर वगैरह भी बना सकते हैं, तो फॉर्मूला है वो लग जाएगा, वो मैथमेटिकल पार्ट है, इतना coding पार्ट नहीं है एक्चुअली में। तो इसको हम ले लेते हैं एक कॉन्स्ट, इसको बोल देते हैं बीएमआई। तो ये हो गया हमारे पास बीएमआई, ये हो गया बीएमआई, कैलकुलेट हो गया। अब क्या करना है, इस बीएमआई को रिजल्ट में डिस्प्ले कराना है। तो शो द रिजल्ट, ठीक है। अब रिजल्ट कैसे शो करेंगे, बहुत ही आसान है। ये हमने लिया हमारा रिजल्ट्स, ठीक है, और उसके अंदर क्या करें, इनर एच टी एम एल ऐड कर दें। इनर एच टी एम एल, तो इनर एच टी एम एल इस बार हम क्या करते हैं, बैकटिक्स लेके स्पैन में ऐड करते हैं, क्योंकि आगे जाके काम आएगा। हाँ, आगे एक प्रोजेक्ट है जहाँ पे हम इस तरह की वैल्यूज़ लिखेंगे, तो थोड़ी प्रैक्टिस अभी से हो जाए तो ज़्यादा अच्छा है। ठीक है, ये लीजिए, ये स्पैन में हमने लिखा और स्पैन के अंदर वैल्यूज़ इंजेक्ट कर देते हैं। तो ये लीजिए डॉलर साइन के साथ ये लीजिए और बोल दिया ये लीजिए बी एम आई आपकी इंजेक्ट हो गई है। ठीक है जी, बस इतना ही तो काम करना था। तो ये किया हमने सेव और बोला कि ठीक है, अगर मान लीजिए 180 सेंटीमीटर किसी की हाइट है और 65 फिक्टिशियस वैल्यूज़ ही दे रहे हैं, कैलकुलेट करिए बी एम आई, तो इसने कैलकुलेट कर दिया। अगर 65 की जगह आप ए दे देते हैं, कैलकुलेट करते हैं, तो इसने कहा please give a valid height. अच्छा, मैसेज चेंज नहीं करा क्या मैंने? देखिए मैसेज चेंज नहीं करा, तो ये वेट दे देते हैं वापस से, ठीक है, वापस से तो 160 सेंटीमीटर और यहाँ पे दे दिया क्यू, तो इसने बोला कि अरे वैलिड वेट दीजिए। अच्छा अच्छा सॉरी गलती हो गई, तो ठीक है वैलिड वेट दे देते हैं किसी का 88, तो कैलकुलेट कर लिया 34। अब आप क्या कर सकते हैं, बेस्ड ऑन, ये आपका टास्क है, आपका असाइनमेंट है कि बेस्ड ऑन, ये मैंने आपको रेंज दे रखी है ना, तो इस बेसिस पे आपको एक और मैसेज यहाँ पे प्रिंट करना है इस इनर एच टी एम एल के अंदर एक लाइन ब्रेक के बाद, कि ये जो आपका वैल्यू है ये एक्चुअली में अंडर वेट है कि नॉर्मल रेंज है कि ओवर वेट है, ये बेस्ड ऑन आपको यहाँ पे प्रिंट करना है। ठीक है, तो इतना सा असाइनमेंट तो आप कर ही लोगे। अब आपको ये Code भी चाहिएगा, हाँ जी बिल्कुल, Code तो आपको सारे ही चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे आते हैं वापस से हम और जाते हैं हमारे क्रोम के ऊपर, और यहाँ पे ये प्रोजेक्ट टू, ठीक है जी, ये प्रोजेक्ट टू यहाँ पे, तो इसको हम एक और ऐड कर देते हैं, इसको बोल देते हैं प्रोजेक्ट टू सोल्यूशन, वही हमारा ट्रिपल बैकटिक्स javascript. ये इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आपको ईजी रहे, थोड़ा सा कॉपी पेस्ट ईजीली कर पाओ आप जब वहाँ पे गिटहब के ऊपर देखो। तो ये लीजिए पेस्ट कर दिया है, तो देखिए कितना अच्छे से आपके पास आ रहा है project solution, solution one, project two solution. ठीक है, बड़ा अच्छे से असाइनमेंट भी इंक्लूडेड है यहाँ पे, तो प्लीज़ ध्यान रखिएगा उसका। सेव कर देते हैं और Code भी पुश कर देते हैं आपके सामने ही। ये लीजिए प्रोजेक्ट टू सोल्यूशन, कमिट कर देते हैं इसको और इसको पुश भी कर देते हैं। ठीक है, गर्मी थोड़ी ज़्यादा है आज तो एसी चलते बंद होते रहेंगे। तो ये आ गया हमारे पास इतना काम। वापस से जाते हैं, बैक कर लेते हैं हमारे सफारी के ऊपर। तो ये हो गया हमारा प्रोजेक्ट, इसको कर देता हूँ क्लोज, रिफ्रेश करते हैं आपको पता ही अब वैल्यूज तो सारी हो जाएगी गायब। अब यहाँ से चलते हैं होम पे। ठीक है जी, होम पे आ गए, तो हमारा बी एम आई कैलकुलेटर भी हो गया है। अब एक करेंगे ईजी सा प्रोजेक्ट, बहुत ईजी, इससे ईजी प्रोजेक्ट आपने किया ही नहीं होगा। बट एक्चुअली में ये जो टाइमिंग वाला खेल है ना javascript के अंदर, बड़ा ही कॉम्प्लेक्स है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, कभी इस पर भी बात करेंगे, चर्चा करेंगे। अब आते हैं हमारे डिजिटल क्लॉक पे।
तो ये हो गया हमारा डिजिटल क्लॉक। क्या करना है, यहाँ पे आपको लोकल टाइम डिस्प्ले कराना है, ठीक है जी, बड़ा ईजी है। तो आइए अपने Code के अंदर, ये रहा थ्री और ये डिजिटल क्लॉक और ये chai और Code. अच्छा, पहले index dot H T M L तो पढ़ लें हम यहाँ पे। अब index dot H T M L के अंदर क्या है कि ये तो सी एस एस लिखी थी, ठीक है। हमारे पास एक सेंटर डिव है, फ्लेक्स बॉक्स वगैरह लगा रखा है मैंने यहाँ पे, और ये हमारे पास बैनर है लोकल टाइम का, और ये हमने एक आईडी दे दी क्लॉक की जो कि ऑरेंज में डिस्प्ले हो रही है। तो बस इतना सही है, टाइम डिस्प्ले करा दो, ठीक है जी। तो ये chai और Code लिया। अब टाइम कैसे डिस्प्ले कराएं? सबसे पहले टाइम डिस्प्ले कराने के लिए कुछ चाहिएगा तो सही कि कहाँ डिस्प्ले कराऊं, तो क्या करो, क्लॉक को ले लो रेफरेंस और यहाँ पे डिस्प्ले करा दो। अच्छा, आप क्लॉक को कैसे लूँ रेफरेंस में, इसको लेते हैं डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सिलेक्टर, ठीक है। इस बार हम नया यूज़ करते हैं गेट एलिमेंट बाय आईडी, ठीक है, जस्ट फॉर फन, आप चाहें तो कुछ भी यूज़ करिए, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, ठीक है। ये हमने ले लिया गेट एलिमेंट बाय आईडी और बोला आईडी क्या दो, तो यहाँ पे क्लॉक दे देंगे, ठीक है। अगर किसी को दिक्कत हो रही है तो वो क्या कर सकता है कि डॉक्यूमेंट डॉट क्वेरी सेलेक्टर। मैं क्या है कि आपको इसलिए अलग-अलग तरीके से बताता हूँ क्योंकि आप जो Code पढ़ेंगे वो भी अलग-अलग तरीके से पढ़ेंगे। तो ये लीजिए क्वेरी सेलेक्टर। क्वेरी सेलेक्टर में क्या करना है आपको, कुछ नहीं, आईडी दे दीजिए, ठीक है, ये क्लॉक दे दिया। अब आपका जो मन करे उससे आप लीजिए, वेरिएबल में भी स्टोर कर लेते हैं तो इसको बोल देते हैं क्लॉक, ये लीजिए। अगर ये नहीं चाहिए था तो ये ले लीजिए, दो मत लीजिएगा बस, <laughs> एक को कमेंट कर दीजिएगा। मैं आपके लिए फर्स्ट वाला यूज़ करता हूँ अभी, दोनों में एक ही वैल्यू आने वाली है, इतना तो हम जान ही चुके हैं, अब ये तो कोई बड़ी बात है ही नहीं। अच्छा, अब क्या करना है कि क्लॉक डिस्प्ले करानी है। अच्छा, क्लॉक ऐसी नहीं डिस्प्ले करानी है, डिजिटल क्लॉक है, तो हर सेकंड पे चेंज होनी चाहिए। देखिए क्लॉक अगर आपको चाहिए तो आप बहुत ही आसानी से ले सकते हैं, उसमें तो कुछ नहीं करना है। लेट डेट, और डेट क्या लेनी है आपको, सिंपली डेट को ले लीजिए, न्यू डेट। डेट एक अपने पास डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, ठीक है, आ गया हमारे पास डेट। अच्छा, इस डेट को अगर आपको डिस्प्ले कराना है तो क्या कर सकते हो, तो आप कर सकते हो कंसोल, कंसोल डॉट लॉग और बोल दीजिए कि ये जो डेट है इसके ऊपर एक मेथड होता है to locale string, date string भी है, हम टाइम स्ट्रिंग यूज़ करेंगे और ये मेथड, बस दैट्स इट, हो गया आपका काम। अच्छा, प्रॉब्लम क्या है कि अभी ये यहाँ पे नहीं आया, जब मैं कंसोल ओपन करता हूँ तो ये मेरे पास टाइम आ गया है। मैं जितनी बार इसको सेव करूँगा तो उतनी बार क्या है मेरे पास टाइम आ जाएगा, ठीक है। जितनी बार पेज रिफ्रेश होगा ये उतनी बार अपडेटेड टाइम आता रहेगा मेरे पास। लेकिन मैं क्या चाहता हूँ, ये जो डेट है ये हर बार रन हो, ये बार बार रन हो और यहाँ पे ये अपडेट होता ही रहे। अब ऐसा कोई मेथड अगर मेरे को पता हो javascript के अंदर जो कि हर मोमेंट पे ही रन हो, या फिर मैं कंट्रोल कर सकूं कि मैं आपको एक सेकंड बाद, दो सेकंड बाद रन करना चाहता हूं, हर बार रन करना चाहता हूं, तो कैसे करें? तो कुछ लोग यहाँ पे बहुत एक्स्ट्रा इंटेलिजेंट आएंगे और बोलेंगे क्रॉन जॉब लगा दो। अरे क्रॉन जॉब, क्या बात कर रहे हैं आप, अभी इतना एडवांस पहुंच गए हैं कि आप सर्वर के ऊपर पहुंच गए कि आप क्रॉन जॉब लगाएंगे। यहीं पे आप इंटरव्यू को फेल कर जाते हैं, क्योंकि पूछ वो आपसे रहा है छोटी सी बात, सुई के बारे में बात हो रही है, आप अपनी तलवार निकाल रहे हैं, ऐसे तो कैसे चलेगा। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको एक छोटा सा मेथड पता होना चाहिए जो कि javascript के इवेंट्स कंट्रोल करता है, वो कि आपका सेट इंटरवल मेथड।
ये आपको देता है कि आप एक कोई भी मेथड मुझे दे दीजिए और इंटरवल बता दीजिए कि कितने इंटरवल बाद मैं उसको कंटिन्यूसली रन करता जाऊंगा। जब तक आपका प्रोग्राम चलेगा तब तक, या जब तक ये ओपन होगी स्क्रिप्ट तब तक रन करूंगा। इसके बारे में भी और डिस्कस करेंगे क्योंकि ये javascript के बहुत सारे इंटरव्यूज़ को फेल करवाता है। हाँ जी, डिस्कस करेंगे इस पर भी, बट अभी आपको पता लग गया। तो दो पैरामीटर हैं, ये लीजिए फंक्शन और ये फंक्शन की बॉडी और कॉमा लगा के दूसरा पैरामीटर, और ये है टाइम, मिली सेकेंड्स में होता है, थाउजेंड दीजिए, एक सेकेंड, टू थाउजेंड दे दीजिए। इसको हमेशा इसी तरह से लिखना, अगर इसको इस तरह से नहीं लिखा तो पक्का है कि सिंटैक्स में गड़बड़ी करोगे, और जहां पे आपको एक Code हाईलाइट वगैरह नहीं मिलते, जो कि कई इंटरव्यूज में नहीं मिलते हैं। हाँ जी, कई इंटरव्यूज ऐसे होते हैं जहाँ पे Code हाईलाइट, कलर हाईलाइट नहीं मिलता है, वहाँ पे पक्का गड़बड़ करोगे। तो याद रखना, इसको इसी तरह से लिखना है कि आपको क्या करना है, ये सेट इंटरवल लिखा, उसके बाद दो पैरामीटर होते हैं, पहले फर्स्ट पैरामीटर लिखिए इस तरह से, ये फंक्शन लिखा, फंक्शन की बॉडी लिखी, इसके बाद हमने कॉमा लगा के हमने यहाँ पे ये थाउजेंड दे दिया। अगर टू थाउजेंड देना हो तो दो सेकंड के लिए, जैसा भी इंटरव्यूअर आपसे पूछ रहा है, जो भी आपका टास्क है। अच्छा, अब करना क्या है, करना तो कुछ भी नहीं है हमें, यही तो करना था। तो ठीक है, इसको हम करते हैं कट और इसको दे दीजिए। अच्छा, अब हमारे पास ये जो वैल्यूज़ है हमारे पास हर एक सेकंड में आएगी, तो सेव करके देखते हैं। तो कंसोल के अंदर मैं देखता हूँ तो देखिए अब हर सेकंड पे मेरे पास वैल्यूज़ आ रही है, twenty six, twenty seven, twenty eight, तो इतना काम तो हमारे पास हो गया है। बट मुझे एक्चुअली में कंसोल के अंदर कभी चलानी नहीं थी इसको स्टॉप कर देते हैं हम एक सेकंड के लिए। तो कंसोल में मुझे कभी इसको चलानी नहीं थी, तो इसको कर देता हूँ कमेंट। मुझे कहाँ चलानी थी, मुझे ये डॉक्यूमेंट अपडेट करना था, उसका जो नोड है वो अपडेट करना था हर सेकंड। ठीक है, वो कर देते हैं, इसमें क्या बात है। तो ये लीजिए क्लॉक, उसका क्या करिए, inner H T M L, inner text, जो भी आपको लेना है, मैं इनर एच टी एम एल ले लेता हूँ। उसको क्या करिए, ये लीजिए जो ऊपर लिखा था डेट डॉट, बहुत सारे मेथड्स इसके अंदर, तो मैं यूज़ कर लेता हूँ टू लोकेल टाइम स्ट्रिंग, और ये लीजिए, बस इतना सा ही तो काम करना था। तो बस अब हमारे पास डेट आ गई है जो कि हर सेकंड पे अपडेट हो रही है। क्यों अपडेट हो रही है? क्योंकि ये मेथड हर सेकंड रन कर रहा है। ठीक है, तो बस इतना सा छोटा सा प्रोजेक्ट था, लेकिन काफ़ी इंटरेस्टिंग था। अब चलते हैं हमारे बड़े प्रोजेक्ट पे। तो पहले थोड़ी सी चाय ले ली जाए और उसके बाद चलते हैं बड़े प्रोजेक्ट पे। हाँ जी, थोड़ी सी चाय की चुस्की के बाद हम आ गए यहाँ पे। ये मैंने Code आपको दिया नहीं अभी तक, चिंता मत कीजिए, नहीं भूला हूँ, दूंगा आपको, चिंता मत कीजिए। तो कॉपी कर लेते हैं और इसको चलते हैं हमारे ब्राउज़र के ऊपर, और यहाँ पे एक और देना है आपको। ठीक है जी, एक और दे देते हैं आपको Code. ये है हमारे पास प्रोजेक्ट थ्री सोल्यूशन Code, ये लीजिए बैकटिक और वही javascript. हाँ, बाय द वे, अगर आपको कभी खुद के भी काम में लेना है तो आप javascript की जगह अगर आप चाहते हैं कि नहीं मुझे पाइथन का Code लिखना है तो आप पाइथन का Code भी लिख सकते हैं, वो भी Code हाईलाइट हो जाता है यहाँ पे। बस आपको लैंग्वेज देना है, जैसे कि सपोज करिए प्रिंट। हाँ, पाइथन में भी बहुत Code लिखता हूँ मैं, कॉलेज के लिए तो बहुत ही लिखना पड़ रहा है अभी। तो ये हितेश, ये लीजिए। तो देखिए पाइथन का Code भी आ जाता है, और जब आप गिटहब पे देखेंगे तो वो भी Code कॉपी पेस्ट हो जाता है। जावा पाइथन सबका आता है। अभी javascript पे फोकस कर रहे हैं, जस्ट कभी-कभी लगता है कि थोड़ा एक्स्ट्रा नॉलेज आपको दे दें तो वहाँ पे दे दी जाती है। ये लीजिए, अब आपके पास आ गया प्रोजेक्ट थ्री का भी सोल्यूशन Code. वैसे तो बहुत आसान था, देने की ज़रूरत थी नहीं ये वाला तो, ठीक है, पर दे देते हैं। तो प्रोजेक्ट सोल्यूशन थ्री, सोल्यूशन तो ढंग से लिख लें।
Solution three code और इसको कर देते हैं स्टेज हो रखा है कमिट कर देते हैं और पुश भी कर देते हैं इसको। ये लीजिए पुश कर देते हैं। एक बार चेक भी कर लें ताकि मुझे भी पता रहे कि आपको कोड मिल रहे हैं, नहीं मिल रहे हैं। तो ये लीजिए और यहाँ पे आपको सोल्यूशन थ्री भी मिल गया। ठीक है जी, इतना काम हो गया। अब चलते हैं हमारे बड़े प्रोजेक्ट पे। ये प्रोजेक्ट थोड़ा सा बड़ा होगा, थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होगा। टाइम कंज्यूमिंग होगा, लेकिन ये कोई कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट नहीं है। देखिए, इतना कोड लिखने के बाद आप समझ ही गए होंगे, लॉजिक एक के बाद एक लगाते जाते हैं। इतना भी नहीं होता है कि उसके अंदर हमारे पास प्रॉब्लम हो जाए। आ, थोड़ा सा फ़ैन ज़्यादा हो गया है, कम कर लेते हैं एक सेकेंड। हाँ जी, तो ये जो प्रोजेक्ट फोर है इसके अंदर हमारे पास कोड काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन कॉम्प्लेक्स नहीं है। कॉम्प्लेक्स नहीं है, बहुत ही छोटा सा if and else वगैरह हम लगाएंगे और काम हो जाएगा। हाँ, डॉक्यूमेंट्स के अंदर वैल्यूज़ काफ़ी सारे सेलेक्ट करनी पड़ेगी, बट देखिए एक वैल्यू सेलेक्ट करो, दो वैल्यू सेलेक्ट करो या बीस वैल्यू सेलेक्ट करो, डॉक्यूमेंट के अंदर वही मेथड लगाने हैं, वही क्वेरी सिलेक्टर है, तो इतना ज़्यादा कोई कॉम्प्लेक्स काम है नहीं। लेंदी है ये मानता हूँ, टाइम लगेगा, तो ठीक है। ये क्या है, अब गेस द नंबर, बड़ा ही सिंपल सा गेम, आपने भी खेला होगा। तो ये गेस द नंबर है, इसमें क्या है कि आपके पास try and guess the number between one and hundred, ठीक है। You have ten attempts to show the numbers, ठीक है, and guess the right number. तो गेस नंबर आपको करना है, यहाँ पे आपको एक नंबर एंटर करना है, सबमिट जैसे ही करोगे तो वो नंबर इवेलुएट होगा और आपको चेक करना है कि वो नंबर एक्चुअली में सही है या नहीं है, तो रैंडम नंबर भी जनरेट करना पड़ेगा, ठीक है जी। और प्रीवियस गैसेस, तो हम क्या कर रहे हैं, एक एरे बना रहे हैं जिसके अंदर यूज़र ने जो भी प्रीवियस गैसेस दिए हैं अपने, वो सब हम एक एरे के अंदर स्टोर करते जाएंगे और वो भी यूज़र को हम डिस्प्ले कराते जाएंगे। और साथ में ये गैसेस जो रिमेनिंग है उसको भी हमें लोअर डाउन करना है, तो हर एक क्लिक पे हमें वो गैस का जो नंबर है वो लोअर डाउन करना है कि अब आपके पास नाइन अटेम्प्ट्स रह गए हैं, फाइव अटेम्प्ट्स रह गए हैं, तो इस तरह से करना पड़ेगा, ठीक है। तो काफ़ी कुछ है इसके अंदर, बट कॉम्प्लेक्स नहीं है। फिर से कह रहा हूँ, कॉम्प्लेक्स नहीं है। एक एक करके इसको स्टडी करते हैं क्योंकि बड़ा ही अच्छा प्रोजेक्ट है, बड़ा ही मज़ा आएगा आपको इसके अंदर। तो देखिए कोड काफ़ी है, कोड से मत घबराइएगा। तो देखिए यहाँ पे है हमारे पास एक फॉर्म, ठीक है जी, और ये हमारे पास एक रिजल्ट, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। अब फॉर्म के अंदर भी मुझे पता है कि मेरे पास एक तो गेस फील्ड है कि गेस ए नंबर, ठीक है। उसके बाद एक इनपुट है जो कि क्या है, गेस फील्ड है, और वहाँ से मैं एक इनपुट है क्योंकि वहाँ से वैल्यूज़ निकाल सकता हूँ, तो ठीक है वो भी निकाल लूँगा। और उसके बाद एक मेरे पास क्या है, इनपुट टाइप सबमिट। अब ये जो इनपुट टाइप सबमिट है ना, ये एक्चुअली में बटन है ये, हाँ जी। फॉर्म के अंदर ज़रूरी नहीं है कि आप हमेशा बटन को ही टाइप सबमिट लिखो, आप इनपुट को भी टाइप सबमिट लिख सकते हो, ठीक है। तो ये जो बटन है ये इस तरह का, आप ऐसे सिनेरियोज आते हैं इसलिए ये यहाँ पे सिनेरियो दिया हुआ है। और ये जो हमारा जो डिव है, ये वाला नीचे वाला डिव है, इसके अंदर प्रीवियस गेसेस हैं हमारे पास, ठीक है, तो हम ये भी इजीली ले लेंगे गेसेस नाम से। और लास्ट रिजल्ट जो है हमारे पास वो भी इजीली हम ले लेंगे टेन के अंदर से, ठीक है। तो इतना ज़्यादा कोई डिफिकल्ट वाली बात नहीं है। तो वैल्यूज़ तो हम ले लेंगे यहाँ पे, ठीक है। अब जैसे हमारे पास एक आईडी है यहाँ पे एक्चुअली मैं कहाँ गया, ये रही सबमिट। तो एस यू बी टी हमने इसको लिख रखा है। तो ये एक्चुअली में क्या होगा, ये हमारा मेजरली क्लिक इवेंट होगा, यहाँ पे हमें इवेंट को लिसन करना पड़ेगा। ठीक है, बाकी मैं आपको और करके दिखाता हूँ, थोड़ा सा और आपको आइडिया लगेगा। ठीक है, तो सबसे पहले तो हमारा जो चैलेंज है वो है एक रैंडम नंबर एक से लेके हंड्रेड के बीच में। तो रैंडम नंबर कैसे जनरेट होता है? रैंडम नंबर जनरेट करने के लिए हम मैथ लाइब्रेरी का यूज़ कर लेते हैं और मैथ डॉट रैंडम यूज़ करते हैं। ठीक है जी, अब मैथ डॉट रैंडम को हम क्या करते हैं, कॉन्सोल लॉग करा लेते हैं ताकि आपको पता रहे, चलता रहे कि एक्चुअली में आ, क्या क्या हम करे जा रहे हैं, क्या क्या कारनामे हो रहे हैं यहाँ पे। तो ये लीजिए, कॉन्सोल को ओपन कर लेते हैं, ये लीजिए। अब देखिए जितनी बार मैं इसको सेव कर रहा हूँ, जितनी बार मैं पेज को रिफ्रेश कर रहा हूँ, उतनी बार मुझे एक नया नंबर मिल रहा है। बट आप गौर से देखेंगे तो ये नंबर क्या है, zero point five four eight four. ठीक है, तो अब क्योंकि डेसिमल के बाद सारी वैल्यूज आ रही है, तो एक से लेके सौ तक अगर मुझे चाहिए, अगर सपोज करिए मुझे टेन तक चाहिए होती है, तो डेसिमल से इधर किसी को जंप कराने के लिए क्या करना होता है, अरे कुछ नहीं, मल्टीप्लाई बाय टेन कर दो। अरे बेसिक मैथमेटिक्स, तो मल्टीप्लाई बाय टेन करा तो एक नंबर जंप करके इधर आ गया। ठीक है, अब जितनी बार इसको रिफ्रेश करोगे उतनी बार एक नंबर तो इधर जंप करके रहेगा ही रहेगा। ठीक है जी, अब एक नंबर आपने जंप यहाँ पे कर दिया तो इस तरह से, अब आपको अगर हंड्रेड चाहिए था तो दो नंबर जंप करा दो इधर, क्योंकि 99 तक ही तो चाहिए। ठीक है, अब इसकी एक चीज़ और ख़ास बात होती है, ये आपको नंबर सारे देगा, लेकिन कई बार हो सकता है ये आपको ज़ीरो भी दे दे, क्योंकि ज़ीरो से 99 देगा। अब मुझे ज़ीरो तो चाहिए नहीं, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे सिंपली आके इसको बोल देता हूँ कि आप प्लस वन कर दो यार। तो ये लीजिए प्लस वन किया, तो अब गारंटीड है कि नंबर आपका हंड्रेड हो सकता है लेकिन ज़ीरो नहीं होगा। ठीक है, तो आप जितना चाहे रिफ्रेश करके देख लीजिए, अब वो एग्जैक्ट ज़ीरो लाना तो देखिए पॉसिबल है नहीं अभी इस रैंडमनेस में, बट ठीक है। अच्छा, इतना ही नहीं, मैं चाहता हूँ कि अब ये जो डेसिमल आ रहा है, मुझे डेसिमल नहीं चाहिए, मुझे तो इंटीजर चाहिए। तो ये लीजिए, हम इसको एक रैप यहाँ पे करते हैं और एक रैप हम यहाँ कर लेते हैं, जो कि हमने अभी पिछले वीडियो में जस्ट किया था, और सिंपली बोल दीजिए इसको पार्स इंट। तो पार्स इंट किया तो ऑब्वियस सी बात है, अब आपको पता है क्या आ गया वैल्यू। तो अभी 91, तो एग्जैक्ट हमने इस तरह से एक वन से लेके देखिए हंड्रेड भी आ गया है। ठीक है, तो और भी वैल्यूज़ आ जाएगी। तो एक प्रॉब्लम तो हो गई है सॉल्व कि किस तरह से रैंडम नंबर जनरेट किया जाता है। तो अब इस रैंडम नंबर को कॉन्सोल में क्यों लिखा जाए, इसको एक वैल्यू में होल्ड करते हैं। तो इसको बोलते हैं सिंपली कॉन्स्ट रैंडम नंबर, ये लीजिए। ठीक है जी, रैंडम नंबर आ गया। एक प्रॉब्लम तो हो गई सॉल्व, लेकिन अब एक प्रॉब्लम क्या है, बहुत सारी वैल्यूज़ को हमें लेना है डॉक्यूमेंट में। तो document dot query selector, query selector में अभी हमने पढ़ा कि हमारे पास एक क्या है, एक्चुअली मैं इसको भी ओपन कर लेते हैं। पहला तो हम ये ले लेते हैं, ये वाला जो भी सबमिट है, क्योंकि इस पर काफ़ी इवेंट्स वगैरह लगेंगे। तो ये लीजिए, इसको ले लिया। अब इसको क्या कर लेते हैं, सबमिट बटन या फिर सबमिट बोल लेते हैं इसको।
यहाँ पे तो हम अच्छे वेरिएबल के नाम दे ही सकते हैं, एचटीएमएल में नहीं दिए तो कोई बात नहीं, ठीक है। अच्छा, दूसरा क्या लेना पड़ेगा, यूज़र का इनपुट भी लेना पड़ेगा। तो यूज़र का इनपुट कहाँ से लेंगे, आ, ये गेस फील्ड से लेंगे। ऑब्वियस सी बात है, इसकी वैल्यू चाहिए हमें, तो कॉपी करते हैं और इसको डुप्लीकेट कर लेते हैं। क्वेरी सेलेक्टर हमें चाहिए ये गेस फील्ड वाला, और ये क्या है, यूज़र का इनपुट है, यूज़र इनपुट। अब ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे तो हमें क्या है कि इतने में काम चलेगा नहीं, मुझे एक्चुअली में इसकी वैल्यू लेनी पड़ेगी। तो आप चाहें तो यहीं पे उसकी डॉट वैल्यू करके आप ले सकते हैं, और चाहें तो हम लेटर ऑन भी ले सकते हैं, आपको जैसा ठीक लगे। अभी के लिए मैं इसको यहीं रख लेता हूँ क्योंकि मैं सारे सेलेक्टर्स लिख रहा हूँ, एक्चुअली मैं एग्जैक्ट वैल्यू नहीं पार्स कर रहा हूँ मैं, क्योंकि वैल्यू जहाँ भी चाहिएगी मैं वहाँ पे उसको क्या करूँगा, डॉट वैल्यू करके वहाँ पे लिख लूँगा। अब आपके ऊपर है कि आप कौन सी अप्रोच यूज़ करना चाहते हैं। मैं अभी के लिए ये वाली अप्रोच के साथ एक बार चलता हूँ, उसके बाद देख लेंगे कि हम कैसी अप्रोच के साथ जाएंगे आगे। तो आगे चलते हैं और वैल्यूज़ को, ठीक है। आपको अगर ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक लिख रहा है तो डॉट वैल्यू अभी हमने करके देखा है जस्ट प्रोजेक्ट में, तो इतना परेशान तो नहीं होंगे आप, ठीक है। तो और भी वैल्यूज़ ले लेते हैं, ठीक है। ये आ गया हमारे पास यूज़र इनपुट आ गया है। अब हम चाहते हैं यूज़र इनपुट के बाद, चलिए आगे चलते हैं, आ, ये लीजिए गेस स्लॉट हम ले लेते हैं। तो यूज़र के जो गेसेस हैं हम यहाँ पे प्रीवियस गेसेस यहाँ पे लेंगे, तो इसको भी बोल देते हैं। तो ये वाला जो है हमारे पास डॉट के साथ, क्योंकि क्लास है तो ये गेसेस, तो इसको गेस स्लॉट बोल देते हैं हम, क्योंकि ये स्लॉट्स हम भरते जाएंगे, एरेज होंगे हमारे पास। अच्छा, और क्या है, हमें लास्ट रिजल्ट भी शो करना है हमें यूज़र का कि आपने लास्ट रिजल्ट क्या यहाँ पे दिया है, तो उसको भी हम एक्चुअली में ले लेते हैं। लास्ट रिजल्ट जो वैल्यू है हमारे पास वो आएगी हमारे पास लास्ट रिजल्ट से, ये भी क्लास है तो ठीक है, इसको भी ले लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। इसको बोल देते हैं कि आप ये लास्ट रिजल्ट यहाँ से आ जाइए, और सेम नाम ले लेते हैं इसका भी, रिमेनिंग लास्ट स्लॉट मतलब कितना रिमेनिंग बचा हुआ है, लास्ट रिजल्ट, हाँ जी ये सेम है, इसको सेव कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा, कोई प्रॉब्लम हो गई है यहाँ पे I think, क्योंकि लोड नहीं हो रहा है, तो I think कुछ ना कुछ तो हमने किया है। रिमेनिंग सेव करते हैं, एक बार रिफ़्रेश करके देख लेते हैं। हाँ जी, कोई प्रॉब्लम तो है, एक सेकंड दीजिए बस, इसको मैं सेलेक्ट करके देख लेता हूँ कि क्या प्रॉब्लम आ रही है यहाँ पे। डिबग करते हैं इसको। हाँ जी, तो चेक करने के बाद आ, मुझे इसको रिफ़्रेश करना पड़ा। रिफ़्रेश करते टाइम ध्यान रखिएगा, अगर आपने सारा Code नहीं सेव करा है या फोक नहीं करा है तो सारा उड़ जाएगा। इसी तरह से सैंडबॉक्स डिज़ाइंड है ये, प्ले ग्राउंड्स डिज़ाइंड है। तो मैंने ये सबको सेलेक्ट करके वापस से कॉपी पेस्ट कर दिया, तो अभी कोई प्रॉब्लम आ नहीं रही, तो एज सच मुझे लगा नहीं कोई इशू था, बट ठीक है। चलिए, अच्छा यहाँ पे हमारे पास और भी कुछ वैल्यूज़ हैं, आ, उनको भी हम ले लेते हैं। तो देखिए हमारे पास ये पैराग्राफ भी है एक लो और हाई, इसको भी हम यूज़ करेंगे, तो इसका भी हम क्वेरी सिलेक्टर एक बार ले लेते हैं कॉपी, कि हम बताएंगे वो वैल्यूज़ को कि ये लो वैल्यू है कि ये हाई वैल्यू है। तो इसको हम लेते हैं लो और हाई, और इसको ले लेते हैं लो और हाई बोल देते हैं इसको, लो और हाई, ठीक है। इतना हो गया हमारे पास। अच्छा, एक और चीज़ हम लेंगे यहाँ पे, एक्चुअली में कहाँ पे है, ये रहा। ये जो रिजल्ट पैराज हैं ये एक्चुअली में यूज़र्स को हम ये सारी वैल्यूज़ हम तभी दिखाएंगे जब हमारे पास, या फिर हम क्या है कि यहाँ पे इन वैल्यूज़ को शायद हाइड करेंगे, ये सब करेंगे, तो हम ये सब भी काम करने वाले हैं अभी। और अगर यूज़र ने मान लीजिए सारे गैसेस अपने ले लिए हैं तो उसको प्रीवियस गैस, रिमेनिंग गैस वगैरह कुछ नहीं दिखाएंगे, उसको बोलेंगे सीधा स्टार्ट ओवर करो। तो एक बार के लिए इसको होल्ड कर लेते हैं, फिर हम डिस्कस करेंगे और कि क्या करना है इसके साथ। तो ये लीजिए, और ये हमने ली थी क्लास, तो ठीक है, ये लीजिए क्लास आ गई, और इसको भी हम होल्ड कर लेते हैं वेरिएबल में स्टार्ट ओवर के लिए। ठीक है, स्टार्ट ओवर मैसेजेस हम यहाँ पे दे देंगे। ठीक है जी, और कुछ हम वैल्यूज़ इंसर्ट करेंगे तो एक्चुअली में हम उसको भी ले लेते हैं, एक पैराग्राफ ले लेते हैं क्योंकि हम कई जगह इंसर्ट इंजेक्ट करने वाले हैं इसको आगे जाके। फिर मैं आपको बताऊंगा हम स्ट्रैटेजी क्या फॉलो कर रहे हैं। डॉक्यूमेंट डॉट क्रिएट एलिमेंट, कौन सा एलिमेंट क्रिएट करना है, कुछ नहीं, एक पैराग्राफ क्रिएट कर दो बस। ठीक है जी, अब करते हैं स्ट्रैटेजी की बात कि एक्चुअली में क्या-क्या चाहिएगा हमें, तो उन उन वेरिएबल्स को लेते हैं। तो सबसे पहले तो हमें चाहिएगा एक प्रेव गेस। ये क्या होगा, एक एरे होगा। ठीक है, क्यों होगा ये एरे? क्योंकि इसके अंदर हम क्या करेंगे, जो भी यूज़र सबमिट करेगा वैल्यूज़, उन वैल्यूज़ को हम स्टोर कर लेंगे और इस पूरे के पूरे एरे को ही यूज़र को दिखा देंगे, ताकि यूज़र को पता रहे कि एटलीस्ट वो जो सेम गेस्ट वैल्यू है उसको दोबारा से वो गेस ना करें। ठीक है, उसके लिए हमने ये ले लिया एक। अच्छा, उसके बाद हमें क्या ट्रैक करना पड़ेगा कि कितने अटेम्प्ट्स वो मार चुका है, तो, तो उसके नंबर ऑफ गेसेस है, या फिर उसको नम गेसेस बोल देते हैं, नंबर ऑफ गेसेस, वो भी हम लेते हैं। स्टार्ट करते हैं वन से कि आपका ये पहला गेस है। ठीक है, स्टार्ट करेंगे वन से, और जैसे ही वो टेन पे जाता है तो उसके बाद हम ब्लॉक कर देंगे कि अब वो सबमिट को नहीं कर सकता, तो सबमिट को हम डिसेबल कर देंगे। ठीक है, उसके अंदर प्रॉपर्टी ऐड कर देंगे। ठीक है, और एक वेरिएबल भी हम यहाँ पे ले लेते हैं जिसको बोलते हैं लेट प्ले गेम, और प्ले गेम को क्या कर देंगे, ट्रू। अच्छा, जब भी आप इस तरह के गेम्स वगैरह डिज़ाइन करेंगे तो हमेशा इस तरह का एक वेरिएबल तो होता ही है प्ले गेम, जो कि आपको अलाउ करता है गेम खेलने के लिए। अब सपोज करिए आपके इवेंट्स पूरे हो गए हैं, आपके कॉइन्स खत्म हो गए हैं या कुछ भी ऐसा है, तो इस कंडीशन को चेक करे बगैर आगे कुछ भी नहीं बढ़ता है। इसी तरह से गेम्स का डिज़ाइन होता है। ठीक है, तो ये तो हो गया हमारा बेसिक कि ये ये वैल्यूज़ हमें चाहिए और इतना हमारा ये तो काम था, जितना भी काम था हमारा ये तो सिर्फ था चीज़ों को कलेक्ट करना और प्रिपरेशन करना। अभी तक हमने Code का कुछ भी लॉजिक लिखा ही नहीं है। ठीक है, तो अब हम लिखते हैं थोड़े से फंक्शंस की, और फंक्शंस को डिफाइन करेंगे कि कैसे कैसे उसमें काम होगा। तो पहला फंक्शन तो चाहिएगा मुझे, वो चाहिएगा वैलिडेट गेस। अच्छा, इस वैलिडेट गेस के अंदर क्या आएगा, एक मुझे गेस दो और मैं उसको वैलिडेट कर दूंगा। ठीक है, अच्छा ये क्यों है? ये इसलिए है क्योंकि मुझे पहले देखना है कि क्या उसने एक वैलिड नंबर गेस करा है नहीं करा। ए बी सी दे दिया तो क्या होगा, ऑब्वियस सी बात है। उसके बाद क्या देखेंगे हम कि वैल्यू जो है वो हमारी वन से लेस तो नहीं दे रहा है कहीं, वो नेगेटिव वैल्यूज तो नहीं दे रहा है, या फिर क्योंकि हमने गेम ही वन से हंड्रेड तक बनाया, अगर वो फाइव हंड्रेड वैल्यू दे रहा है तो भी ठीक बात नहीं है। तो ये सारा जो वैलिडेट करने का काम है गेसेस को, ये सारा हम इस मेथड के अंदर करेंगे। ठीक है, ठीक है जी, तो ये, ये काम तो हो गया हमारा इस मेथड के अंदर। अब इसके बाद क्या करना है हमें, आ, उसके बाद हमें करना है एक और मेथड चाहिएगा जिसको हम बोलेंगे चेक गेस, ये लीजिए। अच्छा, ये चेक गेस के अंदर भी आपको गेस डालना पड़ेगा। अब आप कहेंगे कि अरे वैलिडेट तो हो गया है, अब इसको चेक करने की क्या ज़रूरत है। देखिए वैलिडेट तो हो गया है, लेकिन वहाँ से सिर्फ आपको वैलिडेशन मिला है कि आ, वो वैल्यूज़ ऊपर है नीचे, हमने कोई मैसेज उससे प्रिंट नहीं करवा पाया। तो हम क्या करेंगे, एक मैसेज प्रिंट करवाना चाहेंगे कि आपका जो वैल्यू है या जो गेस्ट वैल्यू वो करेक्ट है, लो है या हाई है। तो वो जो चेक का काम है वो यहाँ पे होगा। वैलिडेशन और चेक दोनों ऑलमोस्ट सेम है, आप चाहें तो इसको और भी कोई नाम दे सकते हैं, मेरे को ये नाम अभी ठीक लग रहे हैं। अच्छा, इसके अलावा क्या होगा, क्योंकि चेक गेसेस में आप वो मैसेज प्रिंट करा रहे हैं तो आप चाहें तो डायरेक्टली उसके अंदर ही करा सकते हैं, बट मैं क्या करूँगा, एक और मेथड यहाँ पे बना लेता हूँ जिसको बोलूँगा डिस्प्ले मैसेज। तो क्या होगा, इस मेथड के अंदर जैसे ही डिस्प्ले मैसेज होगा तो आप इसके अंदर बस एक मैसेज पास कर दो या फिर अपना गेस पास कर दो, और मैं आपको मैसेज सीधा, ये वाला मेथड क्या करेगा, सीधा डॉम के साथ इंटरेक्ट करेगा। ठीक है, तो डिस्प्ले मैसेज कर देंगे, बहुत ईजी सा है, कुछ नहीं करेंगे हम। यूज़र की जो इनपुट वैल्यू है उसको हम वापस से एक तो एम्प्टी कर देंगे, क्योंकि ऑब्वियसली बात है उसको नेक्स्ट गेस करना है। और उसके साथ साथ क्या करेंगे हम, हमारे जो इनर एच है उसके अंदर अपना गेस को ऐड कर देंगे। ठीक है, और क्या करेंगे, आपके नंबर्स को कम कर देंगे, ये जो नंबर्स है तो सारा का सारा जो एच टी एम एल डॉम के साथ जितना मैनिपुलेशन है वो सारा डिस्प्ले मैसेज के अंदर हम कर देंगे। ठीक है, तो ये हो गया हमारा डिस्प्ले मैसेज। ठीक है जी, अच्छा इसके अंदर गेस नहीं, हम एक्चुअली में एक मैसेज लेंगे यूज़र से। ठीक है, कुछ ज़्यादा यस लगा दिया क्या मैंने, ए ज़्यादा लगा दिए। ठीक है, तो हम यूज़र से सिंपली मैसेज लेंगे और जो भी मैसेज होगा वो हम वहाँ पे प्रिंट करवा देंगे। अच्छा ठीक है, इतना डिस्प्ले मैसेज हो गया तो एक मेथड और भी बना लेते हैं जो कि सारा का सारा और काम कर लेगा। उसको बोल लेते हैं गेस डिस्प्ले कराने के लिए, डिस्प्ले गेस, उसको दे देंगे गेस मेथड, और यहाँ पे देखेंगे और भी इस तरह के मेथड्स हो जाएंगे। ठीक है, तो अभी के लिए एक बार समराइज कर लें, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया हो तो। वैलिडेट जो गेस मेथड है वो क्या करने वाला है हमारे पास, ये कुछ भी नहीं करेगा ज़्यादा, ये सिंपली गेस कर वैलिडेशन करेगा कि वैल्यू वन के और हंड्रेड के बीच में है या नहीं है, और एक्चुअली में वैल्यू है या नहीं है। इन सारे मेथड्स का भी यहाँ पे हम अंदर यूज़ करेंगे, बट अभी मेजर रोल यही है। उसके बाद हमारे पास आएगा चेक गेस। चेक गेस क्या होगा कि आ, कहीं वो वैल्यू जो है रैंडम नंबर के इक्वल तो नहीं है, अगर इक्वल है तो इस डिस्प्ले मैसेज का यूज़ करके उसको बोलो कि आप जीत गए हो गेम, अगर लो है तो बोलो लो है, हाई है तो हाई है उसको बोलो। और डिस्प्ले गेस के अंदर क्या होगा कि जो डिस्प्ले गेस है ये कुछ नहीं करेगा, आपकी एक तो वैल्यूज़ को क्लीन करेगा, ठीक है, आ, क्योंकि नेक्स्ट वैल्यू भी इनपुट करनी है, सेम वैल्यू नहीं लेना है। उसके अलावा क्या करेगा कि आपके जितने गेस हैं यहाँ पे जो एरेज हैं इनको भी अपडेट करेगा, आपके जो गेस रिमेनिंग है इसको भी अपडेट करेगा। और डिस्प्ले मैसेज क्या करेगा, यहाँ ज़्यादा कुछ नहीं होगा, इनफैक्ट ये जो लो और हाई हम यहाँ पे लिया है हमने ये क्वेरी सिलेक्टर, इसके अंदर एक मैसेज हम पास करेंगे और वो message as it is print कर देंगे। ठीक है, इतना तो आपको आ गया समझ में। अच्छा, अब हमें एक मेथड चाहिएगा कि हम क्या करना चाहते हैं, गेम को एंड भी करना चाहते हैं और एक न्यू गेम भी स्टार्ट करना चाहते हैं। ठीक है, तो ये लीजिए फंक्शन, सबसे पहले क्या करिए, ये लीजिए न्यू गेम, ये हमारे पास आ गया न्यू गेम, ये न्यू गेम हमने स्टार्ट कर दिया है।
और ये लीजिए एक फंक्शन, इसको बोलते हैं एंड गेम। तो ये आपने गेम एंड कर दिया है। ओके जी, काफ़ी मेथड्स हो गए हैं, बोला था थोड़ा कॉम्प्लेक्स होते हैं प्रोजेक्ट और आपको थोड़े से बड़े वीडियोस भी चाहिए थे, तो ठीक है। ठीक है, अभी हो गया हमारे पास इतना काम। ये न्यू गेम, एंड गेम, ये बड़े ही ईजी से मेथड है, आप चाहें जिसको कहीं पे रख लीजिए। एक काम करते हैं, हम पहले एंड गेम रख लेते हैं ताकि आपको फ्लो ईजी सी समझ में आए। वैसे तो मेथड कहीं पे भी रखिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बट ठीक है समझने के लिए एंड गेम करा और उसके बाद एक न्यू गेम भी कर सकते हैं। ठीक है जी, अब बात करते हैं कि कैसे इन मेथड्स को डिज़ाइन किया जाता है। सबसे पहले तो चेक करिए कि आप गेम खेलने के लिए भी अवेलेबल हैं कि नहीं है। ठीक है, वो कैसे चेक करेंगे? सबसे पहले देखना पड़ेगा इफ़ को। ये लीजिए आपका if method आ गया। अब इफ़ के अंदर क्या है, अगर प्ले गेम है तो वो ट्रू और फॉल्स अपने आप इवैल्यूएट हो जाएगा, अगर है तो गेम खेलिए, नहीं तो मत खेलिए। अच्छा, अगर गेम आप खेल पा रहे हैं तो क्या करना है आपको? तो ये जो हमने सबमिट लिया है, ये लीजिए, ये जो सबमिट लिया है यहाँ पे, याद है ये सबमिट लिया था, तो इसके ऊपर मुझे सुनना पड़ेगा। तो यहाँ पे एक ऐड इवेंट लिसनर लगाना पड़ेगा। क्या इवेंट लिसनर लगाना पड़ेगा? बड़ा ईजी है, क्लिक लगाना पड़ेगा। और ये लीजिए आपका फंक्शन, और ये लीजिए। ठीक है, अब इस फंक्शन के अंदर आपको पता है कि एक इवेंट मिलता है आपको, ई चाय, हाँ जी डिस्कस किया था, तो ये लीजिए आपको इवेंट यहाँ पे मिल गया है। ठीक है, अब आपको अगर इवेंट मिल गया है तो ये फॉर्म है, तो फॉर्म के साथ क्या करना पड़ता है, वैल्यू सर्वर पे चल जाएगी या फिर जहाँ पे भी कोई इसको बुला रहा है वहाँ चल जाएगी। तो इवेंट को सबसे पहले प्रिवेंट डिफॉल्ट करना पड़ेगा कि नहीं नहीं वैल्यूज़ को कहीं मत लेके जाओ, रोको यहीं पे, मैं यहाँ पे लूँगा। ठीक है, अब दूसरी चीज़ क्या है कि आपका ये जो गेस नंबर है ये आपको चाहिएगा। अब हमने जब अपना ये जो सेलेक्टर्स डिज़ाइन किए थे तो यूज़र इनपुट जो लिया था, तो हमने एक्चुअली में वो यूज़र इनपुट लिया नहीं था यूज़र से, है ना, उसको हमने सिर्फ एक सेलेक्ट कर लिया था, तो उसकी वैल्यूज़ अब हमें सेलेक्ट करनी पड़ेगी। तो बहुत आसान है, हम क्या कर सकते हैं, यूज़र इनपुट डॉट वैल्यू, आप चाहे तो वहाँ पे भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं है। लेकिन इस वैल्यू को पार्स इंट भी तो करना पड़ेगा। हाँ जी, शायद भूल गए थे आप। ये लीजिए पार्स इंट कर दिया है। अब इस वैल्यू को क्या करिए, आप होल्ड कर लीजिए एक वेरिएबल में। ये लीजिए, ये लीजिए होल्ड भी कर लिया है। अच्छा, अभी गेम कंप्लीट हो गया क्या? देखिए अब मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे एज इट इज इसको पास कर देना है नेक्स्ट पे। ये लीजिए वैलिडेट गेस, और ये लीजिए मैंने आपको नंबर पास कर दिया। मेरा इतना ही काम था। छोटे छोटे फंक्शंस में डिज़ाइन करिए तो ये मेरा काम तो हो गया है। तो ठीक है, ये प्ले वाला इफ़ का कंडीशन का तो हो गया कि देखो आ, मैंने चेक कर लिया, यूज़र अलाउ था गेम खेलने के लिए, उसके बाद उसने एक नंबर एंटर कर दिया, मैंने यहाँ से नंबर पिक भी कर लिया और उस नंबर को मैंने यहाँ पे डिस्प्ले भी करा दिया। और अगर आप चाहें तो मैं उसको कॉन्सोल लॉग भी करा देता हूँ कि भाई नंबर सही से आ रहा है कि नहीं आ रहा, तो कॉन्सोल लॉग के अंदर मैंने ये गेस लिख दिया है। ठीक है, तो अब इसको एक बार करके देख लेते हैं कि इतना तो काम हो रहा है ना हमारा। तो सपोज करिए मैंने यहाँ पे सिक्स लिखा, ये सबमिट गेस किया तो सिक्स आ गया। लेकिन ऑब्वियसली बात है अभी मैं चेकिंग नहीं कर रहा, वो चेकिंग में एक बार ऑलरेडी आपको सिखा चुका हूँ कि कैसे आपको सेलेक्ट करना है कि एम्प्टी तो नहीं है, नॉट ए नंबर, तो वो सारा आपको देख चुका हूँ। तो एक ही चीज़ को देखिए दस बार रिपीट करके तो कोई सेंस है नहीं। तो अभी मैं जो भी नंबर्स को यहाँ पे गेस कर रहा हूँ तो मेरा इवेंट लिसनर ये मेथड मेरा बढ़िया से काम कर रहा है। ठीक है, इतना तो हो गया क्लीन।
अब ये वैलिडेट जो गेस है, इस वैलिडेशन के अंदर हम चेक कर लेते हैं कि एक्चुअली में नंबर सही से दिया है नहीं दिया है। आप चाहें तो यहाँ पे भी चेक कर सकते थे, बट क्योंकि एक वैलिडेट गेस मेथड बता ही रखा है तो वैलिडेशन लगा ही लेते हैं। देखिए, अच्छा एक चीज़ और बता देता हूँ आपको, ये जो वैलिडेशन मेथड है ना, ये बहुत लिखने वाले हैं आप, क्योंकि क्या होगा बैकएंड जब आप लिखेंगे किसी भी एप्लीकेशन का, तो वहाँ पे सपोज करिए यूज़र नेम आया, ईमेल आया, तो वहाँ पे भी स्पेशली ऐसे मेथड्स बनाए जाते हैं जहाँ पे वैलिडेशन किया जाता है कि ईमेल के अंदर एट द रेट तो है ना, एट द रेट कोई आगे वर्ड तो है ना, क्या वो डेटाबेस के अंदर ऑलरेडी तो नहीं है यूज़र नेम, क्या वो वैलिड ईमेल है, क्या वो यूनिक ईमेल है, तो ऐसे बहुत सारे वैलिडेशन आप भी करोगे। ठीक है, तो अभी हम चेक करते हैं। तो सबसे पहले चेक करते हैं इफ़ कंडीशन लगा के, ये लीजिए। तो इफ़ कंडीशन के अंदर भी क्या है, मैंने आपको बताया था इज़ नॉट अ नंबर आजकल एक मेथड है जिसके थ्रू हम चेक कर लेते हैं नंबर है या नहीं। तो क्योंकि ये गेस यहाँ पे आपको मिला ही है, तो ये लीजिए गेस आपको मिल गया है, और अलर्ट लगा देते हैं। वैसे तो मैं प्रेफर करता हूँ कि एक टेक्स्ट मैसेज ही वहाँ पे जाए, बट ठीक है, मैं आगे प्रोसीड ही नहीं करने देना चाहता और थोड़ा सा भी ईजी कर लेते हैं। तो यहाँ पे दे देते हैं उसको एक अलर्ट मैसेज, प्लीज़ ऐड और please enter a valid number. अब इस मेथड को हम, इस मैसेज को हम कई जगह यूज़ करने वाले हैं। ठीक है, अच्छा और क्या क्या चेक करना चाहोगे, चलिए एक और चेक कर लेते हैं। एक और चेक कर लेते हैं कि हमारा जो एक गेस है क्या ये लेस देन वन है क्या। अगर वन वाला केस है तो क्या करो, यही मैं यही कॉपी कर लो। ठीक है जी, ये लो जी, ये हो गया हमारा। अच्छा, आप क्या कर सकते हैं, इसको डुप्लीकेट कर सकते हैं। ये लीजिए कॉपी करा और इसको पेस्ट कर दिया। आप क्या चेक करना चाहते हो, क्या वो हंड्रेड से बड़ा है क्या? ऑब्वियसली बात है, ये भी तो चेक करोगे। अगर वो हंड्रेड से बड़ा है तो भी करेंगे प्लीज़ नंबर चाहिए, प्लीज़ एंटर अ नंबर। अच्छा ही मैसेज दे देते हैं, चलिए लेस देन हंड्रेड, और यहाँ पे लिख देते हैं please add, please enter a number more than one. ठीक है, बड़ा ही बेसिक सा था। ठीक है जी, इतना काम तो हो गया है। अच्छा, अगर ये सब आपने चेक कर लिया तो आगे क्या करना चाहोगे, तो एल्स केस में आ जाओगे आप, ऑब्वियसली बात है। अब एल्स केस में सबसे पहले क्या चाहोगे, सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि ये जो है आपका जो नंबर है कहीं आपका इसके बाद आ, सबसे पहले तो इसको एरे में पुश कर लेते हैं। ठीक है, ये हमने दिए थे प्रीवियस गेस, तो प्रीवियस गेस के अंदर इसको पुश कर लेते हैं। तो ये हमारे पास है प्रीवियस गेस, कैसे पुश करते हैं एरे के अंदर, ये लीजिए डॉट पुश, ये लीजिए, और आपका गेस हो गया पुश, क्योंकि अब खेल ही पा रहा है नंबर तो उसका नंबर तो ऐड कर ही लो। अच्छा, ये तो हो गया है कि आपने पुश तो कर लिया, अब हो सकता है उसका वो लास्ट अटैम्प्ट हो, हो सकता है ये जस्ट उसका टेंथ अटैम्प्ट हो, इसके बाद मैं नहीं करने देना चाहता। तो यहाँ पे वैलिडेशन के बाद मुझे सबसे पहले चेक करना पड़ेगा कि कहीं उसका गेम ओवर तो नहीं हो गया है। तो इफ़ ये जो नंबर, आप कैसे चेक कर पाऊंगा कि उसका गेम ओवर तो नहीं हो गया है? आपको याद हो तो ये एक हमने लिया था नंबर ऑफ गेसेस, इसके थ्रू चेक कर सकता हूँ। हाँ जी बिल्कुल कर सकते हैं कि अगर ये जो नंबर ऑफ गेसेस है इसको मैं इंक्रीज करता जाऊंगा, और क्योंकि ग्लोबल स्कोप में मैंने इसको डाल रखा है, याद रखिए स्कोपिंग भी हम यूज़ कर रहे हैं, ये ग्लोबल स्कोप में मैंने इसको डाल रखा है, तो नंबर ऑफ गेसेस अगर उसका इलेवेंथ है तो अब नहीं करना है हमें काम। आप चाहे तो less than greater than ten वो भी आप चेक कर सकते हैं, greater than equal to ten, ये जैसा भी आपको करना है, एक ही बात है। ठीक है, तो हमें क्या करना है, तो हम क्या करेंगे कि अगर वो उसके बराबर है तो हम, हमारे पास एक मैसेज है, ये डिस्प्ले मैसेज, पहले डिस्प्ले गेस करा लेते हैं एक बार कि वो जो भी डिस्प्ले उसने कराया वो तो एक्चुअली उसके पास हो। तो डिस्प्ले गेस को हम एक गेस मेथड दे देंगे। अब वो कैसे डिस्प्ले करता है ये मुझे अभी हेडेक नहीं है, उसको बस डिस्प्ले करा लो। इसके बाद एक डिस्प्ले मैसेज भी करा लेते हैं। डिस्प्ले मैसेज को एक मैसेज चाहिए तो ठीक है जी, मैसेज भी दे देते हैं उसको। तो डिस्प्ले मैसेज को एक बैक टेक्स्ट के साथ हम मैसेज दे देते हैं कि गेम ओवर। अब वो कैसे डिस्प्ले कराता है वो उसकी हेडेक है, ठीक है। और रैंडम नंबर भी उसको बता ही देते हैं यूज़र को, क्योंकि अब गेम ओवर हो ही गया तो ठीक है, तो बोल ही देते हैं उसको रैंडम नंबर वॉज, वॉज क्योंकि अब हो ही चुका था, तो ये लीजिए। और क्योंकि ग्लोबल स्कोप में था तो रैंडम नंबर को मैं एक्सेस कर सकता हूँ, तो ये लीजिए। थोड़ा सा और इसको साइड कर देते हैं ताकि इजीली आपको दिख जाए, ठीक है। अगर उसका गेम ओवर हो गया था तो एक और कंडीशन हमने चेक कर ली कि उस नंबर को ही पुश करा दिया, अब उसका गेम ओवर हो चुका है तो डिस्प्ले करा दो मैसेज उसको और उसको ये भी करा दो। और क्या करो, गेम भी ख़त्म कर दो। तो ये लीजिए एंड गेम। अब कैसे ख़त्म करना है वो मुझे नहीं पता, एंड तो नहीं, एंड गेम, एंड गेम, हाँ जी ये लीजिए एंड गेम। तो एंड गेम भी हमने कॉल कर दिया। अब वो कैसे एंड कर रहा है वो हम बाद में देखेंगे, अभी वो हेडेक नहीं है हमारी, ठीक है जी, इतना काम हो गया है। लेकिन अगर आप इसके एल्स केस में हैं, यानी कि अभी वो नंबर 11 पे तो नहीं है, 11 के तो इक्वल नहीं है, तो इस एल्स केस में हम क्या कर सकते हैं, ऑब्वियसली बात है अब यहाँ पे आई गए हैं तो वो नंबर 11 से तो छोटा ही है, क्योंकि बड़ा तो हम होने ही नहीं दे रहे, उसको पहले ही चेक कर दे रहे हैं। आप चाहें तो वो भी रेंज बेस भी चेक कर सकते हैं कि 1 से 10 के बीच में है, वो भी आप लगा सकते हैं, कोई बुरी बात नहीं है उस लॉजिक में भी। तो सबसे पहले क्या करना है, उसको डिस्प्ले एक गेस कराना पड़ेगा। गेस तो डिस्प्ले हर हाल में ही कराना है उसको, बताना तो है कि ये नंबर आपने सेट करा था और ये गेस लिस्ट में आपका चला गया है, ठीक है जी। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे गेस दे दीजिए। देखिए नंबर तो गेस लिस्ट में, उसमें लिस्ट में एरे में जा ही रहा है, बट डिस्प्ले भी उसको कराना ही है, ठीक है जी, ये करा दिया है। अब उसके बाद क्या करना है कि चेक करना पड़ेगा कि आपका जो गेस था वो सही था या नहीं। तो क्या करते हैं हम चेक गेस के अंदर उस मेथड को पास कर देते हैं। अब हम क्या है कि अभी डिस्प्ले मैसेज अभी यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि यहाँ पे तो हम श्योर थे कि उसको मैसेज डिस्प्ले डिस्प्ले करना है, लेकिन अगर चेक गेस के अंदर हम आ जाते हैं तो हमें यहाँ पे अभी मैसेज डिस्प्ले करने की ज़रूरत नहीं है। हमें क्या है, चेक गेस के अंदर मैसेज डिस्प्ले करना पड़ेगा कि आपका जो वैल्यू आपने करी है वो एक्चुअली में हायर है या लोअर है, तो ये हम वहाँ पे डिसाइड करेंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा वैलिडेट गेसेस का, ठीक है जी। अब आते हैं हम चेक गेस के अंदर। अब चेक गेस के अंदर क्या करना है, एक्चुअली में चेक करना है कि वो रैंडम वैल्यू के इक्वल है, लोअर है या हाई है। बेस ऑन पे हम मैसेज उसको डिस्प्ले कराने वाले हैं, ठीक है जी। तो चेक करते हैं, लाते हैं हमारा if else case. तो ये लीजिए हमारा ये इफ़ आ गया, ठीक है जी। अब इफ़ के अंदर हमें क्या करना है, सबसे पहले आ, सबसे पहले हम क्या करते हैं, इफ़ के अंदर हम चेक करते हैं कि गेस, हाँ जी गेस आप हमें दे रहे हो, तो क्या वो गेस इक्वल है हमारे रैंडम नंबर के, ठीक है। अगर रैंडम नंबर के इक्वल ही हो गया तो ठीक है जी, ये तो काम ही खत्म हो गया, एंड गेम हो गया, आपने गेस कर लिया एक बार के अंदर ही। तो उस केस में क्या करो, डिस्प्ले मैसेज को कॉल करो और एक मैसेज दे देते हैं उसको। क्या मैसेज देंगे कि You guessed it right, you guessed it right, ठीक है जी, आपने गेस कर लिया एकदम राइट। और एंड गेम कर दो, क्योंकि अब अब वो समझ ही चुका है तो अब क्या ही खेलें और, ठीक है, तो एंड गेम कर दो। अच्छा, अगर रैंडम नंबर के इक्वल नहीं है तो क्या होगा, छोटा होगा उससे, ठीक है जी, तो ये भी चेक कर लेते हैं। इफ़ जो गेस आपने हमें दिया है अगर वो लेस देन है रैंडम नंबर के, तो भी एक मैसेज उसको डिस्प्ले कराना पड़ेगा। तो ये डिस्प्ले मैसेज ले लेते हैं, कॉपी करके इसको पेस्ट कर लेते हैं। तो इसको क्या बोलें, नंबर इज़ लो। तो एक्चुअली में क्या करेंगे, नंबर इज़ लो की जगह बोलेंगे नंबर इज़ टू लो। थोड़ा सा कंफ्यूज भी तो करेंगे गेम में, ऐसे इतना ईजी थोड़ी कर देंगे जस्ट कि आ, कम होते बस लो लिख दिया, टू लो बोलेंगे ताकि वो दोबारा से और ट्राई कर पाए, ठीक है। अच्छा, ये तो हो गया हमारा, कॉपी कर लेते हैं, इसी को वापस से पेस्ट कर लेते हैं। अगर वो ज़्यादा बड़ा है रैंडम नंबर से तो नंबर इज़ टू हाई, ठीक है जी। तो ये हो गया हमारा चेक, वैलिडेशन हो गया और ये चेक गेस भी हो गया, ठीक है, और हमने मैसेज भी प्रिंट करा दिए। अच्छा ठीक है, अब हमारे पास एक्चुअली में जो बात आती है वो आती है डिस्प्ले गेस की। अब देखिए ये जो डिस्प्ले मैसेज तो हमने कई जगह यूज़ करा, लेकिन ये जो डिस्प्ले गेस है ये एक्चुअली में काम क्या कर रहा है, ये किस तरह से हम डिस्प्ले कराना चाहते हैं यूज़र को। तो देखिए डिस्प्ले गेस के अंदर सबसे पहली जो हमारी काम है कि ये जो डिस्प्ले गेस है उसमें क्या करेंगे, ये जो यूज़र इनपुट लिया है हमने, इसकी जो वैल्यू है वो हम अपडेट कर देंगे। अब अपडेट किससे करेंगे, एम्प्टी स्ट्रिंग से, ताकि एक बार आपने वैल्यू सबमिट कर दी, अब सबमिट होने के बाद वैल्यू के साथ कुछ तो हो ही रहा है। तो देखिए डिस्प्ले गेस यहाँ पे भी रन हो रहा है, डिस्प्ले गेस यहाँ पे भी रन हो रहा है, तो एक्चुअली में वैल्यू तो खाली करनी है, तो ये काम तो हमें करना ही करना है। तो एक क्लीन अप भी बोल सकते हैं इसको हम, डिस्प्ले गेस की जगह क्लीन अप मेथड भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये काम हमारा हो गया। लेकिन अब क्या करना है, जो आपका जो गेस स्लॉट है ये आपने जो लिया था, इसके अंदर हमें इनर एच ऐड करनी है। अब ये जो गेस स्लॉट हमने लिया था, अगर आपको याद हो, एक्चुअली में जस्ट अ सेकेंड, एक्चुअली यहाँ पे देखना पड़ेगा पहले कि ये जो गेस स्लॉट हमने लिया है, आपको दिखाते हैं एक सेकेंड, ये क्या है हमारा, ये गेसेस हैं हमारे, ठीक है। अभी गेसेस आ कहाँ से रहे हैं, ये हमारे गेसेस हैं। तो इसके अंदर हमारा जो इनर एच है वो हम ऐड कराना चाहते हैं। तो ये जो स्पैन हमने लिया है ये हमने सेलेक्ट कर लिया है। अब इस स्पैन के अंदर मैं कुछ वैल्यूज ऐड करना चाह रहा हूँ, ठीक है, ये काम मैं करना चाह रहा हूँ। तो यहाँ पे आते हैं, तो ये गेस स्लॉट लिया मैंने, इसका इनर एच लिया। तो इस इनर एच के अंदर क्या करेंगे, हम ऐड करते जाएंगे। तो प्लस इक्वल्स क्या ऐड करना है हमें, हम क्या करेंगे, एक वेरिएबल ऐड करते जाएंगे। तो ये लीजिए डॉलर, और उसके अंदर लेते हैं यहाँ पे ये लीजिए वैल्यूज़, और इसको बोल देते हैं गेस। तो जो भी गेस की वैल्यूज़ हैं उसके अंदर उसको वो अपडेट नहीं कर रहा है, उसको वो पुश करते जा रहा है, ठीक है। और क्या करना है हमें, इसके अलावा हमें यहाँ पे अब आई गए हैं तो हमारे जो नंबर ऑफ गेसेस हैं इसको भी प्लस प्लस कर देते हैं। ये तो बढ़ाना ही है ना, क्योंकि अगर आप देखें गौर से ये जो हमने, हमारे पास है ये नम गैसेस, ये हमने वन से स्टार्ट करा है, बट ये बढ़ना भी तो चाहिए। ये कब बढ़ेगा? जब आप ये क्लीन अप कर रहे हैं कि वैल्यू यूज़र ने दे दी है, उसका वैल्यू चला गया है, तो वैल्यू को क्लीन भी कर दो और उस वैल्यू को शो भी कर दो यहाँ पे, और उस वैल्यू को ऐड भी कर दो, अपडेट भी कर दो। लेकिन एक काम और है, ये जो रिमेनिंग गैसेज हैं इसकी वैल्यूज़ को भी हम चेंज कर लेते हैं। अब रिमेनिंग रिमेनिंग गैसेज है वो हमने कैसे कर रखा है, तो देखिए यहाँ पे रिमेनिंग गैसेस तो हमने एक टेक्स्ट अलग लिख रखा है, लेकिन ये स्पैन के अंदर हमने यहाँ पे लास्ट रिजल्ट यहाँ पे वैल्यू टेन दे रखी है। तो इसको अपडेट करना तो बहुत ही आसान है। यहाँ पे जब एक वैल्यू अपडेट हो गई है तो सिंपली क्या करो, ये रिमेनिंग लो, इसके अंदर क्या करो, ये इनर एच लिया और इस इनर एच के अंदर वैल्यूज़ कैलकुलेट कर लेते हैं। तो बैक टिक्स के साथ, अच्छा हर बार वैल्यूज़ को हम लाएं कैलकुलेट करें, अच्छा यहीं की यहीं कैलकुलेट कर लेते हैं। तो javascript अलाउ करता है हमें, तो कर लेते हैं। ये लीजिए डॉलर साइन लिया। अच्छा अब इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे, इलेवन में से माइनस कर देते हैं जितने भी आपके गैसेस हो गए, तो ये नम गैसेस। तो ऑब्वियस सी बात है, अब आपके पास जैसे इलेवन में से ज़ीरो तक तो जाना नहीं है, <laughs> तो क्योंकि तो हम क्या करेंगे, इलेवन से माइनस कर देंगे। एक बार लिया तो आपका टेन है तो अब नाइन हो जाएगा। एक वैल्यू तो हम डायरेक्ट अलाउ करेंगे, उसके बाद आप चाहें तो टेन से भी कर सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे। मुझे इलेवन से ठीक लग रहा है, तो अगर आपको कन्फ्यूजन हो रहा है तो ये लीजिए टेन से कर दीजिए, कौन सी बड़ी बात है। अभी इसको आगे भी हम चेक कर लेंगे। अभी मैं इलेवन रख देता हूँ, तो इलेवन में से नम गैसेस माइनस हुए, जो भी वैल्यू आएगी वो वैल्यू एज इट इज़ यहाँ पे प्रिंट हो जाएगी। ठीक है, तो बस इतना सही है। आप चाहें तो इसको डिस्प्ले गैस की जगह आप इसको क्लीन अप गैस भी रख सकते हैं, शायद आपको वो ज़्यादा कंफर्टेबल लगे। अच्छा इतना काम तो हो गया। अब आते हैं हमारे नए मेथड पे। ठीक है जी, अब नया मेथड क्या है, ये है डिस्प्ले मैसेज। तो देखिए डिस्प्ले मैसेज क्या है, आपको अगर याद हो तो हमने एक वैल्यू ली थी यहाँ पे लोअर हाई। ये क्या कर रहा था, ये जो लोअर हाई है ये सिंपली एक पैराग्राफ है जिसके अंदर कुछ भी नहीं है, तो सिंपली बस इसी के अंदर तो मैसेज प्रिंट कराना है और मैसेज आपको यहाँ पे पास हो ही रहा है, तो बस बहुत आसान है। क्या करो, आ, ये लोअर हाई इसको लो और बोलो कि हम आपके इनर एच में कोई वैल्यू ऐड करना चाहते हैं। क्या वैल्यू ऐड करना चाहते हैं, तो ये लीजिए। अब आप इसको अंदर क्या करिए, बैक टिक्स लीजिए और एच टू या एच थ्री जो भी आपको ठीक लगे, हमें एच थ्री ले लेते हैं, एच टू ले लेते हैं। चलिए एच टू लिया, ये लीजिए, और एच टू लिया। अब इसके अंदर वैल्यूज़ प्रिंट करा दीजिए। तो वैल्यू क्या प्रिंट करानी है, सब लोग अपना मैसेज अच्छे से बना के दे ही रहे हैं, तो एज इट इज़ मैसेज को पास कर दो। तो ये लीजिए, हो गया आपका काम। ठीक है, अब आती है बात एंड गेम और न्यू गेम करने की। तो एंड गेम भी करना पड़ेगा, तो एक बार पहले इतना तो हम करके देख लेते हैं। ठीक है, तो अब हमने इसको रिफ्रेश किया तो होपफुली, तो अब सपोज करिए मैं यहाँ पे थ्री नंबर देता हूँ, सबमिट गेस करता हूँ, तो ये बोल रहा है नंबर इज टू लो और हमारा इनपुट भी क्लीन हो गया है। अगर मैं इसको देता हूँ यहाँ पे सपोज करिए 99 और सबमिट करता हूँ तो ये वापस से चेक कर रहा है, ये 99। अब क्या हो रहा है, एक्चुअली में थोड़ी सी यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है। तो देखिए आपने पहले थ्री दिया था, फिर 99 दिया था, तो उनके बीच में एक्चुअली में स्पेसेस नहीं आ रही है। ठीक है, तो हमने एक्चुअली में ये यहाँ पे डिस्प्ले गेस के अंदर ये प्लस इक्वल्स हमने जो एक गेस दिया है इसको हमें थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे प्लस इक्वल गेस के बाद थोड़ा सा स्पेसिंग दे देते हैं, चाहे तो कॉमा भी दे सकते हैं आप, बट इतना डिबगिंग तो आप भी करेंगे ही। ठीक है, तो ये वापस से ट्राई करते हैं, एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। तो अब देते हैं एक बार थ्री और सबमिट करते हैं, तो ये थ्री यहाँ पे आ गया। अब देते हैं इसको सिक्सटी सिक्स, ये सबमिट किया तो देखिए अब थोड़ा सा स्पेसिंग आ गया।
अगर आपको इस तरह से नहीं है तो आप चाहें तो कॉमा भी दे सकते हैं और भी दे सकते हैं। मैं स्पेसेस से काम चला लेता हूँ अभी, क्योंकि ठीक ही लग रहा है स्पेसेस। चाहें तो और स्पेस दे दीजिए, ठीक है, तो ईजी लगेगा। फोर दिया, उसके बाद मैंने इसको दिया थर्टी थ्री दिया, तो ये थर्टी थ्री भी आ रहा है, और ट्वेंटी टू दिया, ये भी आ रहा है। तो देखिए सारी लिस्ट आपको यहाँ देखने को मिल रही है। अगर आप चाहते हैं इसके अंदर और इनर एच के अंदर थोड़ा सा और करना है, इसको पैराग्राफ में डिस्प्ले करना है या फिर इसके साथ कॉमा में डिस्प्ले करना है, तो आप वो भी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात है ही नहीं, क्योंकि प्लस इक्वल्स है तो वो कभी चेंज नहीं होगा। आप, आपको ये ठीक नहीं लग रहा, आप चाहते हैं ये करेंगे हम तो इसके साथ में, तो आप सेव कर लीजिए और इसको भी ट्राई कर लेते हैं। तो फाइव दिया, सबमिट किया तो फाइव आ गया, उसके बाद सिक्स किया। इस तरह से आप चाहते हैं, आप चाहते हैं नहीं मुझे तो कॉमा वैल्यूज़ चाहिए, मुझे तो कॉमा ज़्यादा अच्छा लगता है, आपके ऊपर है। देखिए छोटी छोटी बातें, इसमें इतना लोड लेने की बात ही नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया बेसिक। अच्छा जी, अब हम एंड गेम और न्यू गेम के ऊपर फोकस करें, क्योंकि ऐसे तो यूज़र खेलता ही जाएगा, तो एंड तो करना ही पड़ेगा ना, क्योंकि यहाँ तो आपने लिख दिया कि यार एंड गेम कर दीजिए, पर <laughs> कभी एंड गेम तो हमने किया ही नहीं है। तो एंड गेम के ऊपर भी चर्चा कर लेते हैं कि एंड गेम कैसे होगा। तो देखिए एंड गेम करने के लिए क्या होगा, सबसे पहले तो आपको एक बटन बनाना पड़ेगा, ठीक है। अब बटन क्या है, हमारे पास एक बटन लेंगे हम, आ, एक सेकेंड यहाँ पे आइए। तो हम क्या करेंगे, एक नया बटन यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। अभी तो यहाँ पे सबमिट ही है, बट एक्चुअली में हमें एक नया बटन लगेगा जिसके ऊपर हम बना सकें ये सारा का सारा, कि एंड गेम कर रहे हैं तो न्यू गेम का भी इसको ऑप्शन देना पड़ेगा वहाँ पे। तो पहले वो करते हैं हम यहाँ पे। हाँ जी, तो अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले फोकस करते हैं हमारे न्यू गेम के ऊपर, एंड गेम के ऊपर, सॉरी <laughs> न्यू गेम के ऊपर नहीं। अच्छा, एंड गेम कैसे करना पड़ेगा, तो देखिए सबसे पहला जो काम है वो तो सबसे पहले करिए कि जितने भी इनपुट फील्ड है उनको क्लियर कर दीजिए। एंड गेम कर ही रहे हैं तो क्लियर तो करना ही पड़ेगा। तो ये यूज़र इनपुट, इसके अंदर जो वैल्यू है ये लीजिए वैल्यू, और ये हो गई वैल्यू क्लीन, that's it. कुछ ज़्यादा इसमें डिफिकल्ट तो था ही नहीं, ठीक है। अच्छा, वैल्यू हो गई है क्लीन। अब क्या करिए कि उसके अंदर जो यूज़र इनपुट है उसके अंदर वो और वैल्यूज़ ऐड ना कर पाए, तो वो कैसे करेंगे, तो यूज़र इनपुट है उसके अंदर क्या करिए कि आप कुछ इस तरह से करिए कि उसके अंदर एक एट्रीब्यूट सेट हो जाए। तो हमें पता है एट्रीब्यूट कैसे सेट करते हैं, ये लीजिए सेट एट्रीब्यूट, और सेट एट्रीब्यूट के बारे में हमने काफ़ी चर्चा करी थी। कौन सा एट्रीब्यूट आप उसके अंदर सेट करना चाहेंगे, मैं उसके अंदर एक ही एट्रीब्यूट सेट करूंगा जो कि होगा डिसेबल्ड। अब डिसेबल्ड आप अकेले सेट नहीं कर सकते, एक्चुअली में की वैल्यू पेयर में सेट होते हैं। वैसे तो अगर इनपुट में एक डिसेबल्ड वर्ड आप लिख देते हैं तो वो डिसेबल्ड हो जाता है, बट यहाँ पे आपके अंदर प्रॉब्लम आ सकती है इसके अंदर। तो क्या करिए, उस सेकंड जो पैरामीटर है उसके अंदर कुछ भी मत ऐड करिए। तो की वैल्यू पेयर है, आपका काम हो गया, ठीक है जी, इतना काम भी हो गया। तो ये हो गया हमारा एंड गेम। अब क्या करिए कि हमें एक स्टार्ट बटन भी तो करवाना पड़ेगा। तो क्या करिए, वो जो एक पैराग्राफ है जो हमने स्टार्टिंग में लिया था, उसके अंदर एक क्लास लिस्ट ऐड करा देते हैं, क्लास लिस्ट डॉट ऐड, ठीक है। क्लास लिस्ट कौन सी ऐड करा रहे हैं हम उसके अंदर, देखिए उस क्लास का कोई काम नहीं है, तो हम उसके अंदर ऐड करा देते हैं एक बटन।
ठीक है, तो वो बटन की तरह बिहेव करने लग जाएगा, क्योंकि क्लासेस आपने इस तरह से लिखी है कि बटन की तरह बिहेव करे वो। ठीक है, अभी उससे काम हुआ नहीं है। अब उस पैराग्राफ के अंदर हमें क्या है कि एक इनर एचटीएमएल भी ऐड करना पड़ेगा। ठीक है जी, तो पैराग्राफ को लीजिए और उसको बोलिए कि आपके अंदर एक इनर एचटीएमएल भी हम ऐड करा देते हैं। ठीक है, इनर एचटीएमएल क्या ऐड कराएंगे? आप चाहें तो पैराग्राफ ले सकते हैं, डिव ले सकते हैं, स्पैन ले सकते हैं, जो भी कुछ लें, उसमें कोई इतना ज़्यादा बड़ी बात है नहीं। तो मैं उसके अंदर क्या चाहता हूँ कि एक एच वन सेलेक्ट करा देते हैं। ये लीजिए एच वन या एच टू ले लेते हैं, एच वन काफ़ी बड़ा हो जाएगा। ये लीजिए, ये लीजिए एच टू ले लिया। अब इस एच टू के अंदर क्या करना है मुझे, एक आईडी भी ऐड करा देता हूँ। ये लीजिए आईडी किसकी कराएं, न्यू गेम, क्योंकि न्यू गेम में भी हम इसी मेथड, इसी बटन को काम में ले लेंगे, चार बटन लगाने की ज़्यादा ज़रूरत है नहीं हमें। ठीक है जी, इसको बोल लेते हैं स्टार्ट न्यू गेम, क्योंकि एंड गेम हो गया है तो अब ये बटन भी उसको मिल जाए। अभी ये सारा बटन जो है ना ये हवा में झूल रहा है, अभी इसका कोई इतना महत्व है नहीं। ठीक है, उस पैराग्राफ के अंदर आपने एक ऐड भी करा दिया बटन और उसके अंदर एक इनर एचटीएमएल भी दे दिया कि ठीक है, तो इतना काम तो हमारा हो गया। ठीक है जी, इतना काम आप ये हम, ठीक है। अब क्या करना है, अगर आपको याद हो तो हमने एक स्टार्ट ओवर लिया था, याद है, ये स्टार्ट ओवर जो कि रिजल्ट पैराज ले रहे थे। तो ये जो हमारे पास रिजल्ट पैराज हैं ये पूरा का पूरा हमने लिया है। अब इस रिजल्ट पैराज के अंदर हम क्या करेंगे, हम इसके इनर एचटीएमएल के अंदर वापस से चेंज करेंगे। एक्चुअली में अपेंड कर लेते हैं। पहले मैं सोच रहा था कि पूरी सारी वैल्यूज़ को हटा देता हूँ और कर देता हूँ, बट फिर मैंने सोचा कि यार एक काम करते हैं, अपेंड चाइल्ड यूज़ कर लेते हैं ताकि उसके अंदर एक नया चाइल्ड ऐड हो जाए। ठीक है, कौन सा नया चाइल्ड ऐड करें, ये लीजिए पैराग्राफ हमने ऐड कर दिया है। ठीक है जी, अब पैराग्राफ उसके अंदर ईजिली अवेलेबल है। पैराग्राफ याद रखिएगा ग्लोबल स्कोप में था, तो ये पैराग्राफ है। तो हमने एलिमेंट क्रिएट कर रखा था, उसके अंदर कुछ रखा नहीं था, यहाँ पे आके हमने उसके अंदर रख दिया कि हमने एक क्लास भी ऐड कर दी उसके अंदर बटन, और एक न्यू गेम की आईडी भी ऐड कर दी और उसको अपेंड भी कर दिया है। ठीक है जी, इतना काम हो गया है। अब क्या करना है, ये तो हो गया एंड गेम का काम, और उसको बोल दीजिए कि अब क्या है कि इसके बाद न्यू गेम चल जाए। अच्छा ठीक है, अब न्यू गेम कब चलेगा, जब अभी तो क्या कर, अच्छा एक चीज़ और भूल गए हम यहाँ पे, याद रखिए इसके बगैर कुछ नहीं होगा। ये जो प्ले गेम है इसको भी तो चेंज करना है, क्योंकि अब गेम एंड इसी से तो होगा एक्चुअली में। तो प्ले गेम को क्या करिए, इसको फॉल्स कर दीजिए। हाँ जी, ये तो भूल ही गए थे हम, बहुत ही ज़रूरी था। ठीक है, अब जितना भी काम है न्यू मेथड को रन कर लीजिए, वो वो देखिए कैसे नया <laughs> रन करेगा, हमारी चिंता नहीं है यहाँ पे। ठीक है जी, अब इसको सेव करते हैं। अब एक बार के लिए हम क्या करते हैं, वैल्यूज़ यहाँ पे देखे देखते हैं। होपफुली वैल्यूज़ गेस ना हो तो हम छोटी छोटी वैल्यूज़ ही देंगे। ये टू सबमिट करा, वापस से ही टू सबमिट कर देते हैं, थ्री सबमिट कर देते हैं, फोर कर देते हैं, फाइव, तो one two three four five values हो गई। फाइव और दे देते हैं फटाफट, एट दे दिया, सेवन दे दिया, ये लीजिए सेवन भी दे दिया, one two three four five six seven eight.
तो नाइन दे देते हैं और ये लीजिए टेन, ये सबमिट गेस। अब आपके गेस रिमेनिंग है ज़ीरो, तो ज़ीरो मतलब एक और, तो वन दे देते हैं सबमिट। तो देखिए अब क्या हुआ, अब मैं यहाँ पे क्लिक नहीं कर सकता हूँ, यहाँ पे नहीं है, सारी वैल्यूज़ आपके पास आ गई है। रिमेनिंग गेस माइनस वन पे पहुँच गया है, तो एक्चुअली मैं ज़ीरो पर रोक देना चाहिए था वैसे तो, बट ठीक है। रैंडम वैल्यूज़ भी आपको मिल रही है कि ट्वेंटी टू था और स्टार्ट ए न्यू गेम। अब ये स्टार्ट ए न्यू गेम कैसे करूँ, <laughs> यहाँ पे तो क्लिक ही नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे क्लिक इवेंट लिसनर, अब ज़रूरी नहीं आप बटन पे ही इवेंट लिसनर बनाएं, आप एच वन पे भी डाल सकते हैं इवेंट लिसनर्स। तो इवेंट लिसनर वाला अब न्यू गेम वाला काम करना है, इतना गेम तो हमारा सही चल रहा है, ठीक है, काफ़ी दूर पहुँच गए। तो सबसे पहले क्या करते हैं, इसका ये जो बटन है ना, इसका रेफरेंस लेते हैं, ठीक है। तो वही सिंपल अपना document dot query selector, query selector के अंदर क्या करो, एक आईडी ऐड करी थी हमने, आ, वैसे तो क्लास से भी ले सकते हैं बट ठीक है आईडी से ले लेते हैं। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक आईडी है हमारे पास, कौन सी आईडी है, न्यू गेम, ठीक है जी। तो ये आ गया। अब इसको एक वेरिएबल में होल्ड कर लेते हैं, तो इसको बोलते हैं न्यू गेम बटन। अब देखिए बटन ज़रूरी नहीं है कि बटन बटन जैसा ही दिखे हमेशा, हो सकता है एच वन पे क्लिक करके आपको बटन जैसा हो, चाहे तो सी एस एस में उसको चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है जी। अब क्या करना है, ये जो न्यू गेम बटन आपके पास आया है उस पर लिसन तो करना पड़ेगा। तो वही सिंपल सी कहानी, ऐड इवेंट लिसनर, ठीक है जी। किस इवेंट को लिसन करें, ये लीजिए क्लिक को लिसन कर लिया है। क्या करना पड़ेगा बताते हैं जी अभी आपको। फंक्शन तो लिखिए, ये लीजिए फंक्शन, ये लीजिए, ठीक है। फंक्शन के अंदर क्या होगा, इवेंट तो आएगा ही आपके पास, ठीक है जी, इवेंट आ ही गया हमारे पास, ठीक है। अब इस इवेंट को वैसे तो आप चाहें तो लीजिए लीजिए, नहीं लीजिए नहीं लीजिए, क्योंकि इस इवेंट का इतना काम नहीं, क्योंकि ये जैसे ही इवेंट होगा, मतलब ये क्लिक होगा, इस इवेंट से हमें कोई मतलब नहीं, हमें हमारे वेरिएबल्स रीसेट करने हैं। हाँ जी, मेन कहानी वहीं से है। तो सबसे पहले तो क्या करो, सबसे पहले तो क्या करो, प्ले गेम को अंदर कर दो। तो ये जो प्ले गेम आपने लगा रखा है इसको ट्रू कर दो, गेम तो आपका वहीं से स्टार्ट हो गया। बट प्ले गेम को इतनी जल्दी आप मत करिएगा, क्योंकि एक्चुअली में पहले सारे वेरिएबल्स रीसेट करिएगा, उसके बाद आप अलाउ करिएगा यूज़र को। तो क्या क्या करना है, तो सबसे पहले तो नया रैंडम नंबर लेना पड़ेगा। तो रैंडम नंबर लीजिए, वापस से क्यों Code करना है, रैंडम नंबर जब पता है यहाँ पे इस तरह से लिया है तो। और एक्चुअली में हम इसको चेंज भी कर दें तो ज़्यादा ठीक रहेगा, क्योंकि रैंडम नंबर दोबारा से कर रहे हैं तो एक कॉन्स्ट प्रॉब्लम करेगा, तो इसको लेट कर देते हैं अब, और लॉजिक वही रहेगा सेम। तो ये कॉपी कर देते हैं और यहाँ पे आ जाते हैं। तो रैंडम नंबर इक्वल्स, ये लीजिए रैंडम नंबर जनरेट हो गया है। जो प्रीवियस गेस हैं उसको आपको एक एक करके रिमूव करने की जरूरत नहीं है, उसको ये लीजिए रीसेट, बस हो गया रीसेट। अब आपको जितनी भी इसके अंदर वैल्यूज़ दी थी प्रीवियस गेस के अंदर, वो बस एम्प्टी हो गई, दोबारा से रीसेट हो गया, ठीक है जी। अब उसके बाद क्या करना है, ये जो आपके नंबर ऑफ गेसेस हैं उसको भी स्टार्ट कर दीजिए कि ठीक है अभी आप फर्स्ट गेस ले रहे हैं। और उसके अलावा क्या करिए, ये जो गेस स्लॉट लिया था उसके इनर एच टी एम एल जो है उसको भी ये लीजिए एम्प्टी कर दिया है। अच्छा वो डिसेबल फील्ड भी हटाना पड़ेगा, रिमेनिंग भी हटाना पड़ेगा, हाँ जी। तो ये जो रिमेनिंग है हमारे पास, इसके अंदर जो इनर एच टी एम एल है इसके अंदर क्या करिए कि आपकी वैल्यूज़ जो है, अब वापस से वही लॉजिक हम यूज़ कर सकते हैं जो हमने यहाँ यूज़ करा था। हाँ जी, रिमेनिंग एक्चुअली में ये पूरा का पूरा यूज़ कर सकते हैं हम। तो कॉपी कर लीजिए, क्योंकि ऊपर वाली वैल्यू सेलेक्ट हो ही गई है, तो ये लीजिए वापस से कैलकुलेट हो गया, क्यों दोबारा करना है। हाँ, यूज़र इनपुट से हमें वो हटाना है, रिमूव एट्रीब्यूट यूज़ कर सकते हैं हम यहाँ पे। रिमूव एट्रीब्यूट, एन एस नहीं, रिमूव एट्रीब्यूट, तो रिमूव एट, ये लीजिए रिमूव एट्रीब्यूट। कौन सा वाला एट्रीब्यूट रिमूव करना है, एक ही है, डिसेबल्ड, ये लीजिए ये एट्रीब्यूट भी हमने हटा दिया है। और, और क्या करना है, एक हमारे पास आपको याद हो तो स्टार्ट ओवर भी था, याद है स्टार्ट ओवर? नहीं याद है? स्टार्ट ओवर था ये जो क्वेरी रिजल्ट पार्स, ये हमने जो लिया था रिजल्ट पास, ये पूरी की पूरी वैल्यूज़ हैं, यहाँ पे हमने एक चाइल्ड अपेंड कर दिया था। हाँ जी वही वही, तो यहाँ से एक चाइल्ड रिमूव भी तो करना पड़ेगा अब। हाँ जी, ऐड ही थोड़ा ना करेंगे। तो रिमूव चाइल्ड, कौन सा वाला चाइल्ड रिमूव करना है, एक ही है हमारे पास, ये पैराग्राफ हटा दीजिए, ठीक है, जो पैराग्राफ ऊपर था उसका रेफरेंस इसको मिल जाएगा। और उसके बाद ये प्ले गेम आप ट्रू कर दीजिए, तो उम्मीद है आपका गेम चालू हो जाएगा। ठीक है जी, काफ़ी लेंदी था बट इंटरेस्टिंग था, ऐसा कुछ कॉम्प्लेक्स हमने नहीं किया है, बस स्टेप बाय स्टेप हम चलते गए। ठीक है जी, एक और बार खेल के देख लेते हैं। तो टू को सबमिट कर लेते हैं, फिर उसके बाद थ्री सबमिट कर लेते हैं, उसके बाद इलेवन सबमिट, वापस से इलेवन सबमिट कर देते हैं, ट्वेंटी टू सबमिट कर देते हैं, थर्टी थ्री सबमिट कर देते हैं, फोर्टी फोर सबमिट कर देते हैं, फिफ्टी फाइव सबमिट कर देते हैं, टू हाई, ठीक है, हम हाई पे ही जाना चाहते हैं, हम देख ही नहीं रहे, हमें जीतना है ही नहीं। सेवेंटी सेवन और एक और वैल्यू एटी एट। ठीक है, ये सारा हो गया है। रैंडम नंबर 53 था, रिमेनिंग गेस नेगेटिव वन है, आप इसको चेंज भी कर सकते हैं, ये इतना सा असाइनमेंट आपके लिए। स्टार्ट ओवर कर देते हैं तो सारी वैल्यूज़ फिर से हो गई, मैं वापस से यहाँ पे एंटर कर सकता हूँ। तो देखा, मज़ा आया प्रोजेक्ट्स में, काफ़ी थोड़ा लेंदी रहते हैं बट काफ़ी इंटरेस्टिंग और फन रहते हैं। इसको हम करते हैं कॉपी और मूव करते हैं हमारे ब्राउज़र पे, ताकि ये Code भी तो देना है आपको। यहाँ पे आते हैं, अरे हमारा तो Code स्पेस ही हो गया है, तो इसको हम एक बार वापस से स्टार्ट कर लेते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको काफ़ी मज़ा आया होगा इसके अंदर, काफ़ी अच्छे प्रोजेक्ट्स हैं। ज़्यादा प्रोजेक्ट्स इसलिए मैंने अभी और ऐड नहीं करे क्योंकि थोड़ा सा इवेंट लिसनर पे, थोड़ा सा javascript के बारे में बात करनी है। क्लासेस के बेस पे मैं कोई प्रोजेक्ट अभी नहीं कर सकता क्योंकि क्लासेस आपको पढ़ाई नहीं है। हायर ऑर्डर फंक्शन का कुछ डिस्कस नहीं कर सकते, प्रोटोटाइप्स का कुछ डिस्कस नहीं कर सकते, एडवांस टॉपिक्स डिस्कस नहीं कर सकते। बट ऑब्वियसली बात है, टाइम लेके पढ़ेंगे पर javascript ऐसा पढ़ेंगे कि दोबारा लाइफ में नहीं देखना पड़े कभी भी। ठीक है जी, तो एक सेकंड बस आपको ये Code भी फाइनल दे दें और उसके बाद वीडियो को रैप अप कर देंगे। तब तक आप भी अपने सब्सक्राइब वगैरह ये जो और शेयर तो देखिए वीडियो का, इतनी मेहनत के बाद भी अगर शेयर्स नहीं आ रहे लिंक्डइन पे तो, तो मतलब ये है कि प्रोजेक्ट्स में आपको मज़ा नहीं आ रहा है और मुझे सिर्फ पढ़ाना चाहिए, प्रोजेक्ट्स कम करने चाहिए।
ठीक है, तो ये हमारा है प्रोजेक्ट फोर सोल्यूशन। हाँ जी, करिए सब्सक्राइब करिए उतनी देर में। ये अगर आप कहेंगे अभी से वीडियो छोड़ के जा रहे हैं तो अगली बार से मैं भी यहीं पे वीडियो छोड़ दूंगा और ये कोड आपको नहीं मिल पाएगा। बताइएगा हैं क्या अभी तक आप? ये लीजिए, आपका ये आ गया सोल्यूशन, प्रोजेक्ट फोर का सोल्यूशन भी आ गया है। ठीक है, तो चलिए मज़ा आया इसके साथ। सेव कर देते हैं इसको और इसको कमिट कर देते हैं, प्रोजेक्ट फोर सोल्यूशन। ये लीजिए, और इसको कर देते हैं कमिट और इसको कर देते हैं पुश ताकि आपको source Code मिल जाए। और ये गया हमारा पुश, और इसको रिफ़्रेश करके भी चेक कर लें तो ये प्रोजेक्ट वन टू थ्री फोर, हाँ जी, सारा आपके पास source Code भी आ गया है। तो जाइएगा इस कोड सैंडबॉक्स पे, स्टैक ब्लिट्स पे, और करके देखिएगा कि आपके कितने नंबर्स हैं, क्या वैल्यूज़ हैं। अब सबसे अच्छी बात मुझे यही लगती है कि मैं जब भी चाहूँ इसको रिफ़्रेश कर सकता हूँ यहाँ पे, और ये सब कुछ यहाँ से गायब हो जाएगा। तो ये लीजिए हमारा chai aur Code। अच्छा, अभी तो रहेगा क्योंकि नए टैब में ओपन करना पड़ेगा मुझे उसको, पर ये कि ठीक है, आपका यूआरएल यहाँ पे सेव्ड है, आप चाहें तो इसको फोर्क ले लीजिएगा। अच्छी बात यह कि मुझे भी दिखाई देता है कि आप में से कितने लोग इसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं। आ, मतलब इंडिविजुअल एग्जैक्टली तो नहीं आता है, बट हाँ, अगर आपको मैं यहाँ पे बताऊँ तो ये जो प्रोजेक्ट्स हैं डॉम के, तो यहाँ पे मुझे प्रोजेक्ट व्यूज़ वगैरह ये सब दिखते हैं। बैक जाते हैं इस पर, तो यहाँ पे प्रोजेक्ट कितने हैं, उस पर व्यूज़ कितने हैं, ये सब दिखाई देता है। तो फोर्क कितने हुए हैं, व्यूज़ कितने हुए हैं, तो ये सब भी दिखाई देता है। चलिए, अच्छा लगा, उम्मीद करता हूँ इतनी जो हमने एफर्ट डाला, इतना जो मेहनत करी है, वो आपके भी काफ़ी यूज़फुल आएगी। अगर इसी तरह के और वीडियोस चाहिए जो प्रोजेक्ट बेस हो प्योरली, तो बताइएगा कमेंट सेक्शन में, और वीडियोस ले आएंगे। चलिए, काफ़ी देर हो गई, मिलते हैं अगले वीडियो में।